हम्म? हो जाएगी। ट्रांसपोर्टेशन में क्या करूँ? नहीं, वो तो ऑलरेडी खुला हुआ है। ट्रांसपोर्टेशन में भी अगर हम करते हैं ना तो वो 15 मिनट का टॉपिक था, लास्ट था एमपी की ज्योग्राफी का, और बेसिकली उसमें हमें जो पढ़ना था वो पढ़ना था रोड, रेल और एयरपोर्ट, है ना। That is solely dedicated for the prelim examination, pre के लिए। तो बाकी लोगों ने कहा सर हिस्ट्री चालू करो, वो लोग मोनोटोनस हो गए थे, तो उससे अपने कोई मतलब नहीं, अपन तो हिस्ट्री पढ़ेंगे, ठीक है। वो आ जाए तो ठीक है, तो बोला लिंक बिगड़ जाएगी उनकी। हम लोग जो स्टार्ट कर रहे हैं वो है यूनिट फाइव। किसकी unit five? Paper one. Paper one, इसको क्या बोलते हो आप लोग हिंदी में? क्या बोलते हो इसको, जो यूनिट हम पढ़ने जा रहे हैं उसे? हाँ हाँ, यूनिट का नाम बताओ। यूनिट तो मैंने बोल दी पाँच है। अरे मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासत है, है ना। और क्या लिखा है, ध्यान से सुनना। आप लोगों का मीडियम कौन सा है? दोनों करा देखना, ध्यान से सुनना। आपको क्लियर लिखा हुआ है सिलेबस में मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतें, डायनेस्टीज ऑफ एमपी, और उसके साथ में ये लिखा है कि प्रारंभ से लेकर स्वतंत्रता प्राप्ति तक लिखा है। तो इसका मतलब ये कि हर डायनेस्टी हमें पढ़ना है, कहाँ से शुरुआत करना है, इनकी शुरुआत करना है जब से ये डायनेस्टी स्टार्ट हुई है तब से इसकी स्टार्टिंग से लेकर कहाँ तक, 1947 तक, 1947 तक उसकी स्टार्टिंग करना है वहाँ तक, है ना, यही लिखा है ना। तो अगर कोई भी डायनेस्टी हम लोग लेते हैं, जैसे अभी बात चल रही है सिंपल कि ये एमपी का, हम्म, मैं अभी इसको फिर वहाँ से वो हटाना पड़ेगा तो फिर पूरा चला जाएगा, इसलिए ऐसे इस पे भी काम हो जाएगा। हम्म, किससे बोल रहे हो आप? इस पे भी, इससे थोड़ा सा पिक्चर क्लियर हो जाएगा, विजुलाइज अच्छा हो जाएगा, बाकी फिर मैं प्लेन पे भी बता दूँगा। करें स्टार्ट, क्योंकि ना आप कब तक वेट करें फिर। हाँ?
चलो स्टार्ट करते हैं। चलो चलो सुनो, इधर देखो, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब सुनना, एक थोड़ी सी स्टोरी बता रहा हूँ, एक इतिहास बता रहा हूँ कि कैसे बेसिकली इसकी शुरुआत हुई। मध्य प्रदेश के इतिहास को अगर आपको समझना है तो ये पूरे अगर मध्य प्रदेश को इस तरीके से हम लोग लेते हैं तो इसके इतिहास को आप देखोगे, इसका इतिहास प्राचीन काल से शुरू होता है और प्राचीन काल के बाद में मध्यकाल आता है और मध्यकाल के बाद में आधुनिक काल आता है। तो ऐसे अलग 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 समय पे अलग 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 छोटे छोटी जगहों पर, मध्य प्रदेश की छोटी छोटी जगहों पर अलग अलग समय पे अलग अलग डायनेस्टीज मतलब राजवंशों का आना शुरू हुआ और इन राजवंशों ने अलग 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 समय पर अपनी महत्वपूर्ण भूमिकाओं को निभाना शुरू किया। हमारे मध्य प्रदेश के कॉन्टेक्स्ट में जब हम बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट कुछ इंपॉर्टेंट डायनेस्टियाँ आपके सिलेबस में दी गई हैं कि ये डायनेस्टियाँ कौन-कौन सी हैं, तो यहाँ पर आप देखोगे अगर इस पूरे मध्य प्रदेश को हम लोग बाइफर्केट कर दें दो अलग-अलग पार्ट में, ध्यान से सुनना, इस पार्ट में मैंने अलग किया है, अभी आपको वहां से दिख रहा है, इसको हटाऊं थोड़ा सा, ये मैंने इस पूरे मध्य प्रदेश को इस पार्ट में बाइफर्केट करा दो पार्ट में, और इस पार्ट के अंतर्गत अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मध्य प्रदेश की यूनिट पांच में जो छह स्पेसिफिक डायनेस्टी दी हैं उसको देने का पर्पस क्या है। तो यहाँ पर जो बेसिकली डायनेस्टीज या आप बोलते हो रियासत, या फिर आप इसके लिए वर्ड यूज करते हो क्या, राजवंश। राजवंश, इस राजवंशों के इतिहास को अगर आपको देखना है तो पहला इतिहास जो आपको मिलेगा वो इतिहास मिलेगा आपको इस पेरिफेरी के अंदर, इस घेरे के अंदर, और इस घेरे के अंदर जो आपको इतिहास देखने को मिलेगा वो कहलाएगा गोंडवाना राजवंश। गोंडवाना राजवंश का इतिहास। तो लिखना नहीं है, केवल समझना है अभी। ये गोंडवाना राजवंश का इतिहास जो भी मध्य प्रदेश के इतिहास से जुड़ा हुआ है वो बेसिकली इस संपूर्ण क्षेत्र से बिलोंग करता है, इस वाले इस स्पेसिफिक जगह से। इसके अलावा मैं दूसरे नंबर पर अगर कुछ लेता हूं तो वो लेता हूं मैं इस वाले पार्ट को, और ये जो पार्ट है ये मध्य प्रदेश का वो हिस्सा है जिसकी मैं बात कर रहा हूं। ये हिस्से को बेसिकली बुंदेलखंड के नाम से जाना जाता है और इस बुंदेलखंड का इतिहास जुड़ा हुआ है बुंदेलों से, बुंदेला राजवंश से। तो यहाँ पर जिस राजवंश के बारे में हमें पढ़ना है वो राजवंश है बुंदेला राजवंश। और इसके बाद में जो रेस्ट ऑफ द पार्ट बचा हुआ है, ये सारा पार्ट जो बचा हुआ है, इस सारा पार्ट को बेसिकली बोला जाता है बघेलखंड। और इस बघेलखंड में एक राजवंश है जिसका नाम है बघेल राजवंश।
तो सिंपली कहने का मतलब मेरा ये है कि मध्य प्रदेश के इतिहास में जो आपके सिलेबस में गिवन है उसको अगर मैं मध्य प्रदेश को दो भागों में डिवाइड करूं, इस दो भागों का पहला पूर्वी भाग, पहला पूर्वी भाग जो आपको दिखता है ये तीन स्पेसिफिक डायनेस्टीज, तीन स्पेसिफिक रियासत, तीन स्पेसिफिक राजवंशों से बिलोंग करता है और ये राजवंश एक दो तीन इस रूप में आपको दिखते हैं। नीचे का जो पूरा का पूरा डिस्ट्रिक्ट आपको दिख रहा है ये सारा गोंडवाना राजवंश, ये बघेल राजवंश और ये बुंदेले राजवंश। अब इन तीन को अगर मैं इस तरीके से एक ट्रायंगल बना दूं, इसका एक ट्रायंगल त्रिभुज बना दूं, तो इन तीनों का जो समय अवधि आप देखोगे, इन तीनों की समय अवधि आपको चौदह से लेकर अठारहवीं शताब्दी, सेंचुरी एडी लिख रहा हूं मैं यहां पर, आप हिंदी में लिख लेना शताब्दी, इस पीरियड में जाती है। मतलब इस पीरियड में इनका इतिहास पूरा का पूरा आपको दिखता है। अब जब भी हम लोग बात करेंगे आगे चलकर कि इस इतिहास में ये हुआ, उस इतिहास में वो हुआ, तो आपके जेहन में ये बात क्लियर रहनी चाहिए कि मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग के इस हिस्से में कुछ स्पेसिफिक टाइम पीरियड में, क्योंकि अगर हिस्ट्री में पढ़ा रहा हूँ और टाइम पीरियड नहीं लिखा रहा तो बस केवल कहानी किस्से की बात कर रहा हूँ मैं। तो हिस्ट्री हमेशा टाइम को डिनोट करती है, तो टाइम का डिनोटेशन में यहाँ पर जो बात चल रही है, बात चल रही है इस पीरियड की। चौदह से लेकर अठारहवीं शताब्दी के बीच में मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग में तीन राजवंशों का उद्भव हुआ था और इन राजवंशों में दक्षिणी भाग में एक राजवंश था जिनको बोलते हो आप लोग गोंडवाना के गोंड राजवंश। तो ये गोंडवाना के राजवंश भी कहलाते हैं और ये गोंड राजवंश भी कहलाते हैं, क्योंकि इस पूरे पूरे जगह पर सबसे पहले गोंडों ने रहना चालू किया था, इसलिए ये स्थान कहलाने लगा गोंडवाना। गोंडों के रहने के कारण ये गोंडवाना कहलाने लगा। अब उसके बाद ये जो जगह है बघेलखंड, बघेलों के नाम से जाने जाने लगी। और बुंदेलाओं का भी इतिहास हम लोग आगे चल के पढ़ेंगे कि बुंदेलाओं का पूरा बुंदेलखंड का जो स्थिति है, ये सारी जगह पे आपको बुंदेले राजवंश के लोग मिलेंगे। क्या ये बात यहाँ तक क्लियर है? मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग से जो बाइफर्केशन मैंने किया था, इस बाइफर्केशन के बाद अगर मैं इस वाले पार्ट पर आता हूं, इस वाले पार्ट पर आके बात करता हूं, तो इस वाले पार्ट पर भी आपको कुछ डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग डायनेस्टी या राजवंश देखने को मिलेंगे। मैं बात करता हूं यहां पर इस वाले एरिए की, तो इस वाले एरिए पर आपको जो राजवंश देखने को मिलेगा वो है होलकर राजवंश, और इस राजवंश का जो क्षेत्र है वो है इंदौर। इंदौर मतलब इस पूरे क्षेत्र में इंदौर जो मेन गढ़ है उस जगह पर एक स्पेसिफिक राजवंश था जिस राजवंश का नाम है ये। इंदौर के बाद में ये जो पूरा क्षेत्र है, इस पूरे क्षेत्र में जो राजवंश था उस राजवंश को बोलते हैं ये राजवंश का जो क्षेत्र है, ये क्षेत्र है ग्वालियर रियासत, और इस रियासत में राज करने वाले जो राजा या वो रहते थे उनका नाम है सिंधिया राजवंश। ये है होलकर रियासत। होलकर रियासत का क्षेत्र है इंदौर और ग्वालियर रियासत का क्षेत्र है ग्वालियर। ऑल्दो ये एक अलग बात है कि हम लोग जो बात करते हैं वो है कि, अ, बेसिकली जो सिंधिया डायनेस्टी है वो सबसे पहले बिलोंग करती थी उज्जैन वाले रीजन से, further they migrated into the area of Gwalior. ठीक है, दो स्पेसिफिक पार्ट। अब उसके बाद में एक जो छोटा पार्ट बचा है, छोटा सा, इसी जगह पे, ये है Bhopal. Bhopal का एरिया, और इस Bhopal के एरिया में जो लोग रूल करते थे उनको बोला जाता था नवाब, that means nawabs of Bhopal. बात समझ रहे हो? एक दो तीन, इन तीनों का मैं फिर से एक ट्राइएंगल बना देता हूं यहां पर, ये ट्राइएंगल, और इस ट्राइएंगल को मैं एक टाइम पीरियड से डिनोट करता हूं। वो टाइम पीरियड है 18वीं शताब्दी से लेकर 20वीं सेंचुरी, 18वीं शताब्दी से लेकर 20वीं शताब्दी। अभी बिल्कुल भी मत लिखना, एक अक्षर भी मत लिखना, क्योंकि अभी कम से कम आधे एक घंटे पूरा कॉन्सेप्ट वाला काम चलेगा। बात समझ रहे हो? 18वीं शताब्दी से लेकर 20वीं शताब्दी, इस, इस समय पर मध्य प्रदेश के पश्चिम में तीन स्पेसिफिक राजवंश आए और इन राजवंशों के नाम हैं होलकर, सिंधिया और Bhopal के नवाब। देखना Surabhi, there are so many different region in MP and there are so many different different dyna-, dynasties situated in the different different period of MP. When we are discussing about the eastern part of MP, you can see a three different major dynasty of this specific region that you can you can call them a Baghel dynasties, Gond dynasties, and the last one is Bundela dynasties. Although they are situated in the different different period, but we have merged in the one collective effort. That period is basically called is the 14 to 18th century period. While we are discussing about the eastern part of MP, again we have seen a three different dynasties. First specific dynasty that belong to the northern part of MP, that is Scindia dynasty, which belong to the Gwalior specific region. So Gwalior is the capital of this specific dynasty and the southernmost part is basically hold by the Holkar dynasty and the small tiny area which was basically covered by the Bhopal Nawab. So we have basically divided uh, two different part. First part is basically divided in the Nawab period and the second part is divided of the Begums period. तो Bhopal का पूरा का पूरा इतिहास दो स्पेसिफिक लोगों में जाना जाता है। Earlier phase is basically belong to the Nawab and the later phase is basically called to the Begums. तो पूरा पीरियड और इस स्पेसिफिक जो ट्रायंगल है we have given a some specific time period that is 18 to 2000 century, not BC, केवल सेंचुरी, दैट मीन्स शताब्दी, केवल शताब्दी। अगर इस पीरियड की मैं सिंपल बात करता हूं कि मध्य प्रदेश हमें कुछ इस तरीके से दिखता है। अब इस जगह पर आपको कितनी डायनेस्टियां दी हैं सिलेबस में? छह डायनेस्टी दी हैं, तो वो छह यही हैं सारी की सारी। इसका मतलब अब इसी का इतिहास पढ़ना है हमें सारा। एक दो तीन ये वो डायनेस्टी हैं जो मध्य प्रदेश के ईस्टर्न वाले भाग से बिलोंग करती हैं। एक दो तीन ये वो तीन डायनेस्टी हैं जो मध्य प्रदेश के वेस्टर्न वाले पार्ट से बिलोंग करती हैं। और इसका टाइम पीरियड है 18 से 20, इसका टाइम पीरियड है 14 से 20। इसका मतलब ये है कि हम लोग इसकी शुरुआत यहां से करेंगे, चौदहवीं शताब्दी से, 1400 सेंचुरी से हम लोग इसकी शुरुआत करेंगे। इसका मतलब एक बात और है, इसका मतलब एक और है, जिस टाइम पीरियड में एक स्पेसिफिक क्षेत्र में एक डायनेस्टी रह रही है, उस डायनेस्टी के दूसरी डायनेस्टी के साथ में भी रिलेशन है। अब चाहे वो रिलेशन मैट्रिमोनियल हो सकते हैं, चाहे वो रिलेशन हारमोनियस हो सकते हैं, या वो रिलेशन बेटर हो सकते हैं, किसी भी रूप में हो सकते हैं, वो हम बाद में देखेंगे, बस रिलेशन है। अगर मैं आगे चल के आपसे ये बोलता हूं बुंदेलों ने बघेलों के साथ लड़ाई की, बुंदेलों ने बघेलों से मेहर छीन लिया, मैहर का इलाका छीन लिया, बघेलों ने फिर गोंडों पे राज करना चालू कर दिया, बघेलों ने गोंडों को हराना शुरू कर दिया, फिर गोंडों ने इस वाले एरिया से बुंदेलों के साथ में अटैक करना शुरू कर दिया, फिर बुंदेलों ने गोंडों पे अटैक करना शुरू कर दिया। तो बेसिकली हम लोग किसी एक टाइम पीरियड का इतिहास पढ़ रहे हैं, एक टाइम पीरियड का, और उस टाइम पीरियड में रहने वाले क्षेत्र में जो स्पेसिफिक राजे महाराजे या राजवंश के लोग रह रहे हैं, वो हर समय पर अपने क्षेत्र को कंटिन्यू एक्सपेंड करना चाहते हैं। और उस केसेस में जब दूसरे राज्यों का राजा कमजोर और वीक है तो उस केसेस में वो उसके क्षेत्र का एरिया ले लेते हैं। जब इस क्षेत्र का राजा यहाँ पर माइटेस्ट किंग आ जाता है तो वो दूसरे क्षेत्र के राजा को यहाँ पर डिफीट देता है और डिफीट देके इनका क्षेत्र ले लेता है। सेम केस ये यहाँ पर करते हैं।
तो आप देखोगे इस पूरे पीरियड में, इस पूरे पीरियड में ये आपस में एक दूसरे के साथ में लड़ रहे हैं। ये इसके साथ में लड़ रहा है, ये इसके साथ में लड़ रहा है, ये इसके साथ में, ये इसकी मदद कर रहा है। जब ये मजबूत हो गया तो ये दोनों के बीच में रिलेशन बन गए, मैट्रिमोनियल रिलेशन, वैवाहिक संबंध, उन्होंने इसको हराना शुरू कर दिया। जब इसमें मजबूत राजा आया पहाड़ सिंह जैसे पहाड़ सिंह बुंदेला, तो उसने फिर इसको हराना शुरू किया, इसको भी हराना शुरू किया। जब यहाँ पे मजबूत रानी राजा आना शुरू हुए जैसे दुर्गावती, तो उनने इन सबकी हालत खराब करना शुरू की। जब इस जगह पे मजबूत राजा आना शुरू हुआ बघेलों में, जैसे रघुराज सिंह, जैसे अनूप सिंह, जैसे अजीत सिंह बघेल, इन राजाओं ने धीरे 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 बुंदेलाओं की हालत खराब करना शुरू की। तो आप देखोगे एक समय पर एक जगह पर जब बड़ा बड़ा राजा आना शुरू हुआ, उसके बाद में छोटे छोटे यहाँ पर आना कम होना शुरू हो गए। इन लोगों ने एक क्षेत्र तक क्या किया, एक समय तक इन लोगों ने धीरे धीरे अपने क्षेत्रों पर अपना रूल करना चालू किया, रूल करना चालू किया। और उस रूल के बाद में क्या हुआ, धीरे धीरे ये राजा महाराजे अलग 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 राजवंश के रूप में रह रहे थे, सारे सारे अलग अलग राजवंश के रूप में रह रहे थे। और ये बात जो चल रही है, ये बात चल रही है 1700 सेंचुरी तक की। 1700 सेंचुरी के बाद ऑलमोस्ट 1800 सेंचुरी का पीरियड आ गया। और मैंने आपको जो टाइम दिया है, ये टाइम भी यही है, 14 टू 80, 1800 सेंचुरी मतलब 18वीं शताब्दी। अभी शताब्दी तो क्लियर है ना आपको कैसे होती है। अगर मैं, अगर मैं बात कर रहा हूँ 17वीं शताब्दी, अगर मैं बात कर रहा हूँ 18वीं शताब्दी, तो आपके माइंड पे तुरंत स्ट्राइक करना चाहिए, अच्छा सर बात कर रहे हैं 18वीं शताब्दी, इसका मतलब 1701 से लेकर 1799 तक का ये पीरियड 18वीं शताब्दी है, पूरा 18वीं शताब्दी। इसके बाद मैं बात करता हूँ 19वीं शताब्दी, तो समझ गए। तो अगर मैं बात कर रहा हूं 18वीं शताब्दी का पीरियड, इस 18वीं शताब्दी के पीरियड तक की बात जो चल रही है, 300-400 साल तक इन राजा महाराजाओं का पूरा शासन कुछ इस तरीके से चलता रहा, अलग-अलग क्षेत्र पे अलग-अलग, और इन क्षेत्रों पे इन्होंने रूल भी किया। 18वीं शताब्दी के बाद में इन क्षेत्रों में बात करो या इस पूरे मध्य प्रदेश की बात करूं, इन पूरे मध्य प्रदेश के अंदर सदर्न एरिया से, ये महाराष्ट्र लिखा है, इस महाराष्ट्र वाले एरिया से मराठों ने धीरे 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 प्रवेश करना चालू कर दिया। और जब मराठों ने इस क्षेत्रों पर प्रवेश चालू करना शुरू किया तो मराठों ने धीरे धीरे गोंडवाना पर राज करना चालू किया। गोंडवाना के बाद में उन्होंने बघेलों पर राज चालू किया और बघेलों से बुंदेलों पर राज चालू किया। मतलब धीरे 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 अब मराठे मध्य प्रदेश की राजनीति के अंदर आते जा रहे थे और मध्य प्रदेश के अलग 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 टेरिटरी को एक्वायर करते हुए जा रहे थे। और अब ये मराठों ने इन सब क्षेत्रों पर धीरे धीरे अधिकार करना चालू कर दिया था। अब ये क्षेत्र जो पहले समय पे गोंडवाना, बुंदेल और बघेलों के नाम से जाते जाने जाते थे, राजाओं के नाम से जाने जाते थे, अब इनके मैक्सिमम क्षेत्र मराठों के पास आ गए।
और मराठों में भी इस समय पे सबसे इंपॉर्टेंट मराठा था बाजीराव फ़र्स्ट 1720 से 1740 वो मस्तानी वाला जिसकी बात चल रही है। वही मेन है, मेन तो वही है ना, बाजीराव फ़र्स्ट ही है मराठों में। अगर पेशवाओं में किसी की शान है तो वो वही है। उसके बाद कोई भी मराठा, कोई भी पेशवा ऐसा नहीं था जिसने मराठा पताका को उत्तर भारत तक फैलाया हो, कोई भी। तो इनिशियल फॉर्म में अगर मैं बात कर रहा हूं, देखना सुरभि इधर, ठीक है, they all are situated in the different different places of the MP and finally Maratha entered the geopolitics of MP. Maratha defeated to different different kingdom, they acquired a territory of different different area and finally they settled down in the area of Madhya Pradesh. Finally they settled down in the area of Madhya Pradesh. इसका मतलब बाजीराव फ़र्स्ट मध्य प्रदेश में आया आया। बाजीराव ने बुंदेला शासक छत्रसाल की मदद की और छत्रसाल पर सबसे बड़ी समस्या थी मोहम्मद खां बंगश का आक्रमण। मोहम्मद खां बंगश जो मुगल सूबेदार था उसने आक्रमण किया था। छत्रसाल ओल्ड एज हो गया था, बहुत बूढ़ा था, इससे मदद मांगी बाजीराव से, बाजीराव ने मदद की, मोहम्मद खां बंगश को हरा के भगा दिया और बदले में छत्रसाल ने उसे अपना तृतीय पुत्र माना, तीसरा पुत्र माना बाजीराव को, और बाजीराव को ये बुंदेलखंड का वन बाई थर्ड पार्ट दे दिया। और इस वन बाई थर्ड पार्ट को देने से ही मराठों ने धीरे धीरे बुंदेलखंड की धरती पर आना शुरू हो गया और यहाँ पर उन्होंने गोंडों को हराना शुरू किया, बघेल को भी हरा देते, बघेल को भी हरा देते वो लोग, लेकिन बघेल उस समय इतने ज्यादा चतुर थे, चालाक थे, उनको लगा मराठे और पिंडारियों से तो अच्छा है ब्रिटिशर्स का सपोर्ट कर ले, तो उन्होंने ब्रिटिशर्स के साथ में ट्रीटी कर ली, तो वो बच गए। और आप देखोगे मराठों को, मराठों ने इस एरिया को एक्वायर किया, इस एरिया को एक्वायर करने के बाद ऊपर की ओर बढ़ते गए, इस एरिया को एक्वायर किया। जब मैं मराठा वर्ड का यूज करता हूं तो केवल मराठा दैट मीन्स यहाँ पर पेशवा के लिए डिनोट होता है, और पेशवाओं की जो हायरार्की चल रही है वो बालाजी विश्वनाथ से लेकर आगे के जितने भी पेशवा हैं उसके लिए चलेगी। हाँ, एक बार जब मराठे मध्य प्रदेश के अंदर आ गए और इन्होंने मराठी कल्चर को फैलाना शुरू कर दिया, तब आप देखोगे इन मराठों की डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस बनना शुरू हो गई, जो आपको इस रूप में देखने को मिलेंगी। ये सब मराठे ही हैं, चाहे होलकर हो, चाहे सिंधिया हो, चाहे भोंसले हो, चाहे गायकवाड़ हो, कोई भी हो, लेकिन हम बात कर रहे हैं उन लोगों की जिन्होंने मध्य प्रदेश को अपना घर बनाया, क्योंकि हमें मध्य प्रदेश का इतिहास पढ़ना है। और इस मध्य प्रदेश के इतिहास में अगर ये मराठों में से पेशवा ने यहाँ पर आया और पेशवा के आने से पहले की स्थिति में अगर आप इस एरिया को देखोगे तो इस एरिया में जो मराठे आपको मिलेंगे वो मिलेंगे या तो सिंधिया या होलकर और एक और कौन?
एक और है एमपी में, जिसका आपके सिलेबस में भले ही नहीं है, पवार डायनेस्टी। पवार डायनेस्टी वो भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन चूँकि आपके सिलेबस में नहीं है इसलिए मैं बोल नहीं रहा था उसको। और ये जो पवार है, इन्होंने एमपी में दो जगह पे रूल करना शुरू किया था। ये पवार जो बेसिकली ओरिजिनल पवार है, ये कहलाते हैं धार के पवार, डिस्ट्रिक्ट धार। और जब इन पवारों में आपस में लड़ाई होना शुरू हो गई तो पवारों के एक साम्राज्य को देवास को दे दिया। तो देवास में दो स्पेसिफिक जगह है, छोटी पाती बड़ी पाती। तो पवार कहलाने लगे, छोटी पाती के पवार, बड़ी पाती के पवार। ये पाती वर्ड मराठियों का कल्चर है, मराठियों में यूज किया जाता है। हम लोग ऐसा बोल सकते हैं छोटा मोहल्ला बड़ा मोहल्ला, हम लोग जो हिंदी में अगर बात करें तो, तो जो पाती या फिर जो इस तरीके के वर्ड यूज किए जाते हैं मराठी कल्चर में यूज किए जाते हैं। तो यहाँ पर धार और धार के साथ में जो देवास है, ये भी बेसिकली यहाँ पे पवारों के साथ में है। पवार भी मराठे हैं, पवार भी मराठे हैं, लेकिन हमें सिलेबस बनाने वाले ने जो दिया है हम लोगों को वो फोकस रखना है। इसको हम लोग केवल आइडियोलॉजिकल बेस में लिंक कराएँगे कि पवारों का क्या रोल था इनके साथ में। तो बात समझना एक बार फिर क्लियर करूँगा आपको। सिंपल बात है, ये पूरा का पूरा मध्य प्रदेश का जो पूर्वी भाग आपको दिख रहा है, इस पूर्वी भाग में तीन स्पेसिफिक डायनेस्टी जो दिख रही हैं, इन्होंने एक लंबे समय तक रूल किया। इनके रूल करने के बाद में धीरे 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 इनका अंत आना शुरू हुआ और अंत के फेसेस में सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट रोल निभाया वो रोल निभाया मुगलों ने। मुगल, मुगलों के अंतर्गत आप देखोगे मुगलों ने धीरे धीरे इन क्षेत्रों को जीतना चालू किया। आपको पता होगा पंद्रह में गोंडवाना में युद्ध हुआ था, रानी दुर्गावती को अकबर ने हराया और दुर्गावती की हार के साथ ही ये गोंडवाना राजवंश धीरे धीरे वीक होना चालू हो गया। और इतना वीक होना वीक होना चालू हुआ कि आगे आने वाले जितने भी गोंड थे वो उन्होंने मुस्लिमों से प्रभावित होने के बाद में इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया। और कई गोंड तो इस एरिया से भागकर शिफ्ट करते हुए इस एरिया की ओर आ गए। और इस एरिया में आने के बाद में भोपाल और उसके आसपास के एरिया में जिन्होंने अच्छे से भोपाल देखा होगा उन्हें पता होगा बाड़ी का एरिया कहाँ है, तो बाड़ी के एरिया में रहने लगे ये लोग। और उसी बाड़ी के एरिया में रहते रहते वो निजाम शाह और उसकी पत्नी वो कमलापति, जिसके नाम पे वो ये बना हुआ है हबीबगंज रेलवे स्टेशन, ये लोग बेसिकली वो गोंड हैं जिन्होंने मुगलों से प्रभावित होने के बाद में इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था। तो फाइनली सबसे पहले इस एरिया में जब इनकी इंटरनल ऑटोनॉमी थी, इस एरिया में सबसे पहला इंटरफेयर शुरू किया था इन लोगों ने।
और जब ये लोग औरंगज़ेब की डेथ के बाद में वीक होना चालू हुए, आपको पता है मुगल कितने पावरफुल थे। मुगल इतने पावरफुल थे, जिस एरिया में जाते थे मुगल ही मुगल चमकते थे। लेकिन औरंगज़ेब की डेथ के बाद में मुगल धीरे धीरे वीक होना चालू हुए। उत्तरवर्ती मुगल, जिन्हें आप लेटर मुगल बोलते हो, आप देखोगे इतने वीक हैं मोहम्मद शाह रंगीला। और बाकी लोग जो देखोगे आप, वो किसी काम के नहीं थे। तो ऐसी स्थिति में इनकी जगह पर जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, वो रोल प्ले किया इन लोगों ने। अब इन लोगों ने मध्य प्रदेश के अंदर इंटर किया। इंटर करने के बाद में गोंडवाना के गोंडों को हराया। हराने के बाद में उसमें उसके मैक्सिमम क्षेत्र अपने पास रख लिए, आगे की ओर बढ़े, यहाँ पे बुंदेलों को मदद की। बुंदेलों को मदद करने के बाद में ये क्षेत्र ले लिया और इस क्षेत्र को लेने के बाद में बाजीराव ने अपने सबॉर्डिनेट, उसके जो सहायक थे, उन्हें धीरे धीरे मध्य प्रदेश के क्षेत्र बांटना चालू कर दिया। क्यों? बाजीराव को क्या दिक्कत है, वो क्यों एमपी में रहेगा? मराठे तो पुणे से लड़ते थे और छत्रपति रूल करता था सतारा से। जो शिवाजी का वंशज थे, शिवाजी के सारे वंशज छत्रपति कहलाएँगे। तो शिवाजी के वंशज में साहूजी महाराज को तो निपटा दिया था इसने, औरंगज़ेब ने जेल में रखा रखा। अब साहूजी महाराज का लड़का यहाँ पर से उसका ये इसका शिवाजी जो था ना संभाजी, तो संभाजी को तो निपटा दिया था इन्होंने। संभाजी के मरने के बाद में इनका जो लड़का आया साहू, ये साहू रूल करता था कहाँ से? सतारा। लेकिन अब इसकी भूमिका केवल मात्र हमारे यहाँ पे जो राष्ट्रपति रहता है ना, बिल्कुल वैसी हो गई थी ठप्पा लगाने वाली। अब मेन रोल जो पा लिया था वो मेन रोल आ गया था किसके पास? मराठाओं में भी सबसे मेन रोल आ गया था इन लोगों के पास, पेशवाओं के पास। और पेशवाओं में आप देखोगे, जब हम पेशवा या मराठाओं का इतिहास पढ़ेंगे जब इस वाले सेक्शन में, तब आप देखोगे पेशवाओं में भी सबसे इंपॉर्टेंट पेशवा जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, बाजीराव फर्स्ट की, उसने ये प्रोग्राम बनाया था कि कहाँ साउथ इंडिया में लगे हो, वहाँ पे कुछ ना कुछ ना ना रेवेन्यू है ना पैसे मिलते, और वो निजाम को बार बार हरा के क्या मिलेगा। ये करते क्या थे साउथ इंडिया में, कभी निजाम पे अटैक, कभी मैसूर पे अटैक, कभी निजाम पे अटैक, कभी हैदर अली को हराया, कभी टीपू को, और मिलता क्या था ना के बराबर कुछ। उन्होंने कहा इससे अच्छा है उत्तर भारत की ओर चलो, उत्तर भारत में ये मध्य प्रदेश की उपजाऊ भूमि है, इस जगह पर बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा पैसे और सब कुछ है, और यहाँ के राजे महाराजे भी बड़े कमजोर हैं, इनको हरा के इस क्षेत्रों को रूल करो, यहाँ से मिलेगा सब कुछ। पुणे में जो शनिवार वाड़ा बना हुआ है, सारा का सारा बुंदेलाओं का पैसा है, सारा का सारा। जो बाजीराव जब यहाँ पर आया था और ये पूरा एरिया जीत के गया था, तो यहाँ से जितना भी धन दान छत्रसाल ने दिया था उसी के बेस पे बना है वो पुणे का शनिवार वाड़ा, सारा का सारा, जिसपे ये मराठे बोलते हैं हम लोगों ने ये सारा का सारा आर्किटेक्चर क्रिएट किया है।
तो मैक्सिमम एमपी में आप देखोगे अब मराठों का एंट्रेंस शुरू हो गया और मराठों ने धीरे धीरे इन क्षेत्रों को जीतना शुरू किया। जीतने के बाद में धीरे धीरे अपनी ब्रांचेस फैलाना शुरू किया और ब्रांचेस के अंदर उन्होंने दो नई ब्रांचें बनाई एमपी के अंदर, उसमें से एक थी सिंधिया और एक थे होलकर। उन्होंने ये पूरा का पूरा एरिया कवर्ड किया हमारा वेस्टर्न वाला पार्ट। और एक जो लास्ट डायनेस्टी बचती है ये है भोपाल डायनेस्टी। इस भोपाल डायनेस्टी का इतिहास जुड़ता है दोस्त मोहम्मद खां, तो इसका इतिहास जुड़ता है मुगलों के सूबेदार के रूप में। तो ये इंडिपेंडेंट था एक, इसका ये जो था व्यक्ति ये मुगल सूबेदार के रूप में था, इसका इतिहास उससे जुड़ता है। तो इस तरीके से आपको केवल एक ब्रीफ याद रखना है कि बेसिकली कहाँ पे क्या स्थिति है। मैं इसको थोड़ा सा हटा दूं क्या ये इस वाले पार्ट को देखना। अभी इधर एक बार फिर से मैंने एमपी को दो पार्ट में बाइफरकेट किया, दो पार्ट में बांटा। उसके अंतर्गत मैंने इस पार्ट में एक पार्ट रखा, दो पार्ट रखे और तीन पार्ट रखे। इधर भी मैंने यहाँ पर एक पार्ट रखा, दो पार्ट रखा और ये तीन पार्ट रखा। मतलब तीन राजवंश इधर के पढ़ना है, तीन राजवंश इधर के पढ़ना है। इन राजवंशों का जो टाइम पीरियड है वो टाइम पीरियड कुछ इतना है, इन राजवंशों का जो टाइम पीरियड है वो टाइम पीरियड इतना है। ठीक है, अब बात चल रही है कि इन राजवंशों के अंतर्गत यहाँ पर जो है वो है गोंड, यहाँ पर जो है वो है बघेल और यहाँ पर जो है वो है बुंदेला। ठीक है, अब इन इनके समय पर, इस इस इसके समय पर एक समय तक तो इनने रूल किया। जब इनका लास्ट समय आया, जब इनका ये लास्ट समय आया तो इस लास्ट समय पर आप देखोगे यहाँ पर जो इंटरफेरेंस शुरू हुआ वो सबसे पहले इंटरफेरेंस शुरू हुआ मुगलों का, और मुगलों के बाद में ये इंटरफेरेंस शुरू हुआ मराठों का। और मराठों ने धीरे धीरे इन क्षेत्रों को जीतना शुरू किया। मराठे धीरे धीरे जब वीक होने लगे तो मराठों के बाद में ये पूरा का पूरा क्षेत्र आ गया किसके पास? ब्रिटिशर्स के पास। कब आया? During the period of first, second, third Anglo Maratha war. तीन मराठा वार हुए हैं हिस्ट्री में। ल्यूसेंट जैसी बुकें हैं जो वन लाइन फैक्ट बताती हैं, उसमें भी जो सामान्य ज्ञान पढ़ता होगा उसको पता होगा, एनसीईआरटी जैसे कि आंग्ल मराठा वार तीन बार हुआ था। तो तीन आंग्ल मराठा वार में ब्रिटिशर्स ने मराठों की पूरी हालत खराब कर दी और इतना जबरदस्त मराठों को हराया कि मराठों के जो भी एरिया मध्य प्रदेश में मराठों ने जीते थे, जिन जिन लोगों से जीते थे, चाहे वो मुगलों से जीते हो या मुगलों से पहले स्पेसिफिक राजवंशों से जीते हो, तो ये राजवंशों से जीते हुए जो एरिया इन लोगों ने जीते थे, फाइनली अब किसके पास आ गए? फाइनली अब ब्रिटिशर्स के पास आ गए। तो ब्रिटिशर्स के पास आने के बाद में अब ब्रिटिशर्स ने इनको धीरे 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 अलग अलग वे में, आपने एक वर्ड सुना होगा, ब्रिटिशर्स ने इनको देना शुरू किया सनद।
सनद देना शुरू किया। और सनद को इंग्लिश में बोला जाता है वैलिडेशन। मतलब आपको आपकी जगह रखना है, उसका वैलिडेशन, उसका ऑथेंटिफिकेशन हम देंगे कि आपको रखना है या नहीं। आपको हमसे परमिशन लेनी पड़ेगी क्योंकि आपका एरिया जिसने जीता था हमने उस व्यक्ति को जीत लिया, तो अब आपको हम ऑथराइज करेंगे कि आप उसके लिए वैलिडेट है या नहीं। आप कहोगे हाँ सर कर दो, हमारे लिए ज़रूरत है, हम तो पुराने ज़माने के राजा महाराजा हैं, तो हम कहेंगे हमें क्या फ़ायदा मिलेगा। तो आप बोलोगे सर आपके साथ एक ट्रीटी कर लेंगे, तो हम मैं तो मैं बोलता हूँ ठीक है, फिर ट्रीटी सहायक संधि के रूप में होगी जिसको सब्सिडरी अलायंस बोलेंगे। आप कहोगे हाँ जो करना है कर लो, बस हमारा राजवंश वापस दे दो क्योंकि हम बुंदेले हैं। तो मैं बोलूँगा ठीक है, ये सनद आपको मैंने दे दी, अब आपका बुंदेलाओं का जो भी स्पेसिफिक स्पेसिफिक आपका क्षेत्र था, चाहे आप ओरछा के बुंदेला हो, चाहे आप दतिया के बुंदेले हो, चाहे आप चंदेरी के बुंदेले हो, चाहे आप पन्ना के बुंदेले हो, चाहे आप बुंदेलखंड के किसी भी क्षेत्र के बुंदेले हो, आपको मैंने वैलिडेट किया है, ठीक है। तो आप जिंदगी भर अब मेरे लॉयल बन के रहोगे, जिंदगी भर, मतलब जब तक हम लोग रहेंगे, दैट मीन्स टिल 1947, जब तक ब्रिटिशर्स इंडिया से चले नहीं गए। तो उन्होंने कहा हाँ ठीक है रहेंगे, ठीक है दे दो। तो उन्होंने यहाँ पर उनको वैलिडेट करना चालू किया, सनद देना चालू किया, और धीरे-धीरे अब ये लोग जो एक समय में ऑटोनॉमी रखते थे, अब आगे चलकर ये लोग बेसिकली बन गए क्या, रियासत, जिसको आप इंग्लिश में बोलते हो प्रिंसली स्टेट। देसी रियासत वर्ड यूज किया जाता है, एक वर्ड यूज किया जाता है देसी रियासत, और ये देसी रियासत वर्ड का जो अप्रोप्रिएट वर्ड होता है प्रिंसली स्टेट, S T A T. ये मोटा चल रहा है पेन, ये फ्लिकर नहीं है इसलिए थोड़ा सा राइटिंग गड़बड़ हो रहा है। ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर इंडिया में जब ब्रिटिशर्स ने धीरे धीरे हमारे क्षेत्रों को एक्वायर्ड करना चालू किया था, ऑल ओवर इंडिया की बात कर रहा हूं मैं, मध्य प्रदेश की नहीं बात कर रहा, केवल दो ही स्पेसिफिक क्षेत्र थे, ईदर प्रोविंशियल स्टेट और प्रिंसली स्टेट। तो प्रोविंशियल स्टेट क्या है? प्रोविंशियल स्टेट ये है वो स्टेट जो डायरेक्ट देसी, डायरेक्ट ब्रिटिश प्रभुत्व के अंतर्गत आते हैं। बात समझना, इस कॉन्सेप्ट को अगर नहीं पकड़ पाए तो कई क्वेश्चन गलत हो सकते हैं। वन मोर टाइम, इंडिया में जब ब्रिटिशर्स आना शुरू हुए, when they started to the India, they finally settled down a two different theory. The first important theory which basically defined the provincial state. This state, this provincial state is defined the direct rule by the British government.
either by the regent or by the subordinate of British government. While on the other hand, while we are discussing about the princely state, this state, this state by the validate by the British government, that means in this state some specific raja, king or specific ruler were regulated by the independent of the state. देसी रियासत के अंतर्गत जो भी राजा महाराजा रहेगा, आपका एक राज्य था, आप अपने राज्य पर राज करो, हम आपके राज्य में कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे, आपके इंटरनल मैटर में उंगली भी नहीं उठाएँगे, ठीक है। बस आपने हम, हमसे संधि कर ली, आप कहोगे हाँ कर ली, तो आप बन गए देसी रियासत। और देसी रियासत के राजा महाराजाओं को यह अधिकार था कि वो पूरा का पूरा अपना इंटरनल मैटर खुद से रेगुलेट कर सकते हैं, सारा का सारा। मतलब आप जिस राज्य में जिस रियासत के राजा हो, अब आपका पूरा आंतरिक मैटर आपका खुद का ऑटो, इंटरनल आपकी ऑटोनॉमी है, हम कुछ भी नहीं करेंगे उसके अंदर। लेकिन, लेकिन जिन राज्यों को हमने जीत लिया, जिन राज्यों को हमने जीत लिया, अब डायरेक्ट हम उन्हें रेगुलेट करेंगे। क्या कर रहे हो इधर सुनो, क्या देख रहे हो? जिन राज्यों को हमने जीत लिया उनको हम डायरेक्ट रेगुलेट करेंगे, उसमें कोई देसी राजा नहीं होगा। जैसे उदाहरण के लिए, जैसे उदाहरण के लिए मराठे, मराठों को तीन बार में हरा दिया पूरा और मराठों का अस्तित्व भी खत्म कर दिया इंडिया से। मराठों के जितने भी इंपॉर्टेंट पार्ट थे वो सारे के सारे खुद ने हड़प लिए। डलहौजी जैसे लोग आते हैं, वो कहते हैं किसको क्या देना है नहीं देना, ये क्राउन डिसाइड करेगा, ये हिज हाइनेस डिसाइड करेगा कि हमें क्या देना है, ये आपकी ऑटोनॉमी नहीं है, ठीक है। आपके पास में अगर वैलिड सन नहीं है तो आप हमारे ग्रेटिट्यूड में हो, हम डिसाइड करेंगे, हमें लगता है तो देंगे, नहीं लगता तो आपके राज्य को हम लोग सीज भी कर सकते हैं, हड़प भी लेंगे, जिसको उन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत किया भी। तो यहाँ पर बेसिकली बात चल रही है मराठे, यहाँ पर मैं चेंज कर देता हूँ वर्ड पंजाब, राणा रणजीत सिंह पूरा हराने के बाद पंजाबी एक्वायर कर लिया पूरा का पूरा। यहाँ पर मैं वर्ड चेंज कर देता हूँ निजाम हैदराबाद का, यहाँ पर मैं वर्ड चेंज कर देता हूँ मैसूर। ऐसे कितने ही उदाहरण ले लो इतिहास में, कितने ही, सब कुछ डायरेक्ट रूल, डायरेक्ट हमारा रिजेंट करेगा, हमारा प्रतिनिधि करेगा, हाँ, उसके, उसके ऊपर पूरा का पूरा राज। और आपका, आपके वंश का अगर कोई व्यक्ति है उसे लंदन भेज दिया कि पढ़ाई करो पहले जाओ, ठीक है, तो उसको वहाँ पे भेज दिया। जबकि ऐसी स्थितियाँ जो बनी जिसके बारे में हमें छह में पढ़ना है, एक दो तीन चार पाँच छह, ऐसी स्थितियाँ जब बनी तो ये वो राज्य थे जिनको इंटरनल ऑटोनॉमी दी गई थी, इंटरनल स्वतंत्रता दी गई थी। क्यों? क्योंकि इन लोगों ने, इन लोगों ने ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ में एक सहायक संधि की थी, एक सब्सिडरी अलायंस किया था, और उस अलायंस के अंतर्गत ये अपने इंटरनल मैटर में पूरी तरीके से स्वतंत्र थे, लेकिन एक्सटर्नल मैटर में पूरी तरीके से डिपेंड थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए। मतलब अगर आप बुंदेलखंड के राजा हो तो आपके छोटे-छोटे पार्ट कर दिए, ओरछा के राजा, दतिया के राजा, चंदेरी के राजा, पन्ना के राजा, चरखारी के राजा, टीकमगढ़ के राजा, छतरपुर के राजा हो, ठीक है, आप अपने क्षेत्र तक सीमित रहो। लेकिन अगर ओरछा वाले ने चंदेरी वाले से बात करना चाहा तो हम ये सोचेंगे आपने संधि का उल्लंघन किया है, आपने एक राज्य ने, एक देसी रियासत ने दूसरी रियासत से हमसे बिना पूछे बात कैसे कर ली, आपको ये बात करनी नहीं थी। कल को अगर आप लोगों ने पाँच रियासतों ने मिलकर हमारे खिलाफ कोई षड्यंत्र बना दिया और कोई विद्रोह कर दिया तो 1842 में आपने बुंदेला विद्रोह कर दिया, हम तो देखते ही रह गए, कुछ कर ही नहीं पाए। तो फिर हमने नई पॉलिसी निकाली, आप लोगों ने फिर कोई नया षड्यंत्र किया। अठारह सत्तावन में आपने उस मूवमेंट को इतना ज्यादा कर दिया कि पहले तो बुंदेले तक सीमित थे, अब बुंदेलों के साथ गोंड और लोधी भी शामिल हो गए। तब तो ऐसी स्थिति में इन्होंने क्या किया, सबको सेपरेट करा और मराठों से जितने भी इंपॉर्टेंट इलाके लिए थे ब्रिटिशर्स ने, धीरे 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 उनको तोड़ना शुरू किया और सबकी इंटरनल ऑटोनॉमी बनाना शुरू की। और एक्सटर्नल ऑटोनॉमी के अंतर्गत उनको ये बोला नहीं, आपके सारे राइट्स कर्टेल हैं, सारे राइट्स कर्टेल कर दिए कि आप इस पार्ट को नहीं ले पाओगे। और उस तरीके से आप देखो धीरे धीरे 1947 तक ब्रिटिशर्स इस पे रूल करते रहे, अलग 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 सिद्धांत, अलग अलग नीतियां निकाले सबके लिए। बघेलों के लिए अलग हो सकते हैं, बुंदेलों के लिए अलग हो सकते हैं, वो हम अलग अलग केस में पढ़ सकते हैं, लेकिन देखोगे ऑल ओवर केस में सब जगह पर यही रहा। और जब इन्होंने ऐसी नीतियां बनाई, इन नीतियों का प्रभाव क्या रहा, इन नीतियों के जो दुष्प्रभाव रहे वो विद्रोह के रूप में दिखते हैं। 1824 का बुंदेला विद्रोह, 1842 का बुंदेला विद्रोह, अठारह सत्तावन का मास मूवमेंट, अठारह सत्तावन का विद्रोह तो सबसे बड़ा विद्रोह है जो इस पूरे एरिया में सबसे ज्यादा फैला, इस पूरे एरिया में। मध्य प्रदेश के अंदर जिस आज आप जिस मध्य प्रदेश को देखते हो, इस पूरे मध्य प्रदेश के अंदर शुरू से लेकर एंड तक अगर कोई एरिया सबसे ज्यादा एक्टिव और सबसे ज्यादा सेंसिटिव रहा है तो वो है ये ईस्ट वाला पार्ट, सबसे ज्यादा, चाहे ये विद्रोह से संबंधित हो या विद्रोह के बाद में अठारह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के बाद चलने वाले मास मूवमेंट, जिसको आप फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट बोलते हो, उसके केस में हो। गांधी जी के जो तीनों नेशनल मूवमेंट थे, नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट, इसके बाद सीडीएम सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, और उसके बाद तीसरा क्विट इंडिया मूवमेंट। तीनों मूवमेंट के अंदर भी इस स्पेसिफिक क्षेत्र ने सबसे ज़्यादा एक्टिवनेस दिखाई है और ये क्षेत्र हमेशा सोता हुआ रहा है, सबसे सोता हुआ। क्यों? क्योंकि इस क्षेत्र के लोगों ने हर जगह पर हर विद्रोह, हर स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन को दबाने में ब्रिटिश गवर्नमेंट का रोल किया है। चाहे बुंदेले का, बुंदेलों ने भले ही संधि कर ली थी, लेकिन संधि करने के बाद भी अंदर से सेल्फ रिस्पेक्ट से हर्ट हो रहा था। उन्हें लग रहा था हमारा सेल्फ रिस्पेक्ट खत्म हो रहा है। पूरी की पूरी रोज बेइज्जत होते थे, रोज ह्यूमिलिएट किया जाता था। एक समय में बुंदेले राजवंश था, राजा महाराजा थे, और ब्रिटिशर्स के अधीन होने के बाद में दे बिकम अ लैंडलॉर्ड। और ऐसे लैंडलॉर्ड जिनके पास लैंड तो है ही नहीं। अगर आपने टाइम पे रेवेन्यू नहीं दिया तो आपके लैंड को दूसरे को दे देंगे, स्थायी बंदोबस्त जिसको आप परमानेंट सेटलमेंट बोलते हो। अगर नहीं दिया टाइम पे रेंट तो दूसरे की जमीन, अब तो आप जमींदार भी नहीं रहे। तो रोज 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 घुट घुट के मरने से अच्छा है कि एक बार में कुछ ना कुछ कर लें। 1842 का विद्रोह बुंदेलाओं के द्वारा बस इसीलिए किया गया था कि ब्रिटिशर्स आ गए थे, अलग-अलग उन्होंने सनद बनाकर अलग-अलग अलग-अलग देसी रियासत बना दी, और हर देसी रियासत के साथ में यही था, अलग-अलग अलग-अलग आर्थिक और पॉलिटिकल जो नीतियां थी उससे प्रभावित होना। और प्रभावित होने के बाद में उसका जो मेन कॉन्सिक्वेंस, जो कल्मिनेशन पॉइंट निकला, वो कल्मिनेशन पॉइंट निकला रिवोल्ट के रूप में। और इस रिवोल्ट की परिणति आप देखते हो 1857 का रिवोल्ट, सबसे बड़ा रिवोल्ट। अब 1857 का रिवोल्ट देख लो, सारे मेन लीडर आपको इन एरिया के मिलेंगे, सारे मेन लीडर जो भी हो। इधर से कौन था? रीवा से अठारह सत्तावन में, रीवा से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में एक इंपॉर्टेंट व्यक्ति रणमत सिंह का नाम सुना है? ठाकुर रणमत सिंह, हालत खराब कर दी थी ब्रिटिशर्स की। ब्रिटिशर्स को समझ में नहीं आ रहा था कि इस आदमी को कहां से पकड़े, क्यों पूरा बघेलखंड के जंगल घूम रखे थे उसने, सारे ब्रिटिश फौज में ही था वो, लेकिन ब्रिटिश फौज छोड़ के उसने विद्रोह शुरू किया और रणमत सिंह को पकड़ना इतना मुश्किल हो गया। तब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बघेल डायनेस्टी के जो मेन राजा थे रघुराज सिंह, उस पर दबाव बनाया कि अगर ये आदमी पकड़ में नहीं आया तो तुम्हारी पूरी की पूरी रियासत सीज कर लेंगे। तब रघुराज सिंह ने धोखे से उन्हें बुलाया कोठी सोहावल के पास में, सतना के पास, और बुला के तब पकड़वाया पुलिस से, तब जाके वो आदमी पकड़ में आया। सेम कंडीशन इन जगहों पे उठा के देख लेना, इन जगहों पे कोई भी हो, हीरापुर का हृदय शाह या फिर आपको मधुकर शाह नारहट का, या फिर कोई भी इंपॉर्टेंट लीडर मिलेगा, शंकर शाह या फिर इसके बाद रघुनाथ शाह, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट लीडर आपको इन जगह से मिलेंगे। इन जगह पर अठारह सत्तावन, अठारह सौ बयालीस में कुछ भी नहीं मिलेगा।
चलो ये तो छोड़ दो, इसके बाद विद्रोह बदल गया आंदोलन में, आंदोलन में भी कुछ नहीं मिलेगा। जब जब गांधी जी ने लीड रोल प्ले किया तब भी आपको कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट लीडर आपको यहाँ नहीं मिलेगा। तो अगर तुक्का भी लगाना है कभी, कोई केस फंस रहा हो, तो इधर को प्रायोरिटी ज़्यादा देना, इस वाले एरिए को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देना, तो तुक्का भी 90% केस में हमेशा सही हो जाएगा। बात समझ रहे हैं? तो बेसिकली हमें जो स्टार्टिंग करना है वो स्टार्टिंग करना है इस एरिए से, इस वाले एरिए से। और इस वाले एरिए से जो स्टार्टिंग करना है उस स्टार्टिंग का जो मेन भूमिका थी वो भूमिका मैंने बना दी है। और भूमिका बेसिकली जो बैकग्राउंड जो तैयार किया है वो बैकग्राउंड है कि इस एरिए में कुछ स्पेसिफिक राजवंश रहते थे और वो राजवंश के बाद में, मुगलों के बाद में ये बेसिकली धीरे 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 ये फाइनल इसकी परिणति कहाँ पर दिखती है आपको? ब्रिटिशर्स के पास। तो मुगल, मुगलों के बाद मराठे, मराठों के बाद ब्रिटिशर्स। तो इसी हायरार्की में आपको सारी डायनेस्टी के अंदर ये पूरी की पूरी प्रोसेस देखती हुई मिलेगी। हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं पहला, सबसे पहला ये, ये एरिया बघेल राजवंश। आप इसको बघेल राजवंश बोल दीजिए या बघेल डायनेस्टी बोल लीजिए। इसको हटा दूं, हम लोग स्टार्टिंग कर रहे हैं बघेल राजवंश सबसे पहला, ठीक है। और इसकी स्टार्टिंग मैंने ऐसा क्यों की है वो भी अभी मैं लिंक करके बता दूंगा आपको। सबसे पुराना राजवंश है ये मध्य प्रदेश में, बघेल राजवंश, इसकी शुरुआत चल रही है, ठीक है। अब इस बघेल राजवंश को अभी भी लिखना नहीं है। ये क्षेत्र जो मैं बात कर रहा हूं, this area is basically famous in the name of Baghelkhand region. Baghelkhand के नाम से जाना जाता है क्षेत्र।
है ना, क्षेत्र के नाम से। तो हम लोग अभी भी बात कर रहे हैं इस पर, इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पर, जिसको आप लोग बोलते हो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। तो अगर इस बघेलखंड क्षेत्र की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देखें, अगर इस बघेलखंड क्षेत्र की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, क्या हुआ बताओ बताओ, क्यों हंस रहे हो? हाँ बताओ। तो मुझे लगा कि मैंने शायद ज़्यादा हिंदी लिख दी। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। तो अगर इस क्षेत्र के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पे हम लोग बात करते हैं तो ये जो क्षेत्र है जिसको मैंने इस तरीके से इंडिकेट किया है, ये जो क्षेत्र जिसको मैंने इस तरीके से इंडिकेट किया है, बघेलखंड आज आप बोलते हो, ये बघेलखंड के अंदर आज की डेट में आप लोग दो डिवीजन रखते हो, जिसमें एक है रीवा, एक है शहडोल। तो आज जिस बघेलखंड की आप बात करते हो उसमें रीवा और शहडोल संभाग आते हैं। मैं फिर बात कर रहा हूं संभाग की, जिले नहीं संभाग। तो इसके अंदर जितने भी जिले आते होंगे आप समझ जाना वो बघेलखंड के अंदर आते हैं। लेकिन हम बात कर रहे हैं इसके इतिहास पे कि इसका इतिहास कहाँ तक जाता है। तो इसके इतिहास को अगर प्राचीन काल के इतिहास से अगर हम लोग जोड़ें तो आप देखो इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में सबसे पहले इसका इतिहास जाता है आठविक राज्यों के रूप में। आठविक राज्य, पहले ये क्षेत्र, पहले ये क्षेत्र पूरा का पूरा बघेलखंड आठविक राज्यों के नाम से जाना जाता था। और ये जो बात है ये कब की है, कब की है ये बात? ये बात है मौर्यों के पीरियड की। आपने मौर्यों में अशोक के शिलालेख पढ़े होंगे। मौर्यों में अशोक के शिलालेख में अशोक अपने हर शिलालेख में ये बोलता है कि उसने मध्य भारत के क्षेत्र में जब इंटर किया वो कलिंग लड़ने जा रहा था, और कलिंग जब लड़ने जा रहा था तो वो मध्य प्रदेश ही होके गया था। तो उसने बोला मैंने जब मध्य प्रदेश के अंदर इंटर किया तो मैंने आठविक राज्यों की जो जनजातीय लोग थे उन जनजातीय लोगों को पराजित किया, और उन जनजातीय लोगों ने मेरी अधीनता स्वीकार की, और फिर उसके बाद में वो लोग भी ढंग से रहने लगे और मुझे उन्होंने देवाना प्रिय के रूप में स्वीकार किया। तो अशोक खुद अपने शिलालेखों में इस चीज को एक्सेप्ट करता है कि वो उसने मध्य प्रदेश के अंदर, तो उस समय मध्य प्रदेश नाम की तो कोई चीज नहीं रही होगी, लेकिन उसने ये बोला कि उसने मध्य क्षेत्र के अंदर इन क्षेत्रों पर यहाँ पर रहना चालू किया था। इन क्षेत्रों को उस समय पे आठविक राज्य या आठविक क्षेत्र बोला जाता था। ये बात है कब की? अशोक के समय की, अशोक, अशोक के बाद की, हाँ अशोक के समय की, ठीक है। इसके बाद यहां से इसकी हायरार्की चालू होती है। अब इसके बाद यहां से इस आगे चलोगे धीरे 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 धीरे, ये बात है मौर्यों के पीरियड की। इसके बाद नवीं से दसवीं शताब्दी के आसपास में ये बघेलखंड का क्षेत्र धीरे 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 सारा का सारा ये बुंदेलखंड से मिलता है सारा, ये सारा क्षेत्र कहलाने लगा डाहल, डाहल क्षेत्र। सारा का सारा क्षेत्र कहलाने लगा डाहल।
D A H A L, Dahal. क्या होता है डाहल? जब बुंदेलखंड पर, ध्यान से सुनना, जब बुंदेलखंड पर चंदेलों ने आक्रमण शुरू किया था और जब बुंदेलखंड में चंदेल आ गए थे, आप में से कुछ लोगों को शायद पता हो चंदेलों के बाद बुंदेले आए हैं। हम लोगों को बुंदेले पढ़ना है, लेकिन जब हम बुंदेले पढ़ेंगे तब मैं उसका इतिहास भी ऐसा ही बताऊंगा आपको। तो इस पूरे एरिया में, इस बुंदेलखंड के एरिया में, अब तो एरिया तो क्लियर है ना, इस बुंदेलखंड के एरिया में चंदेल लोग रहते थे। उस चंदेलों से पहले की बात है, यहाँ पर इस पूरे एरिया में मध्य प्रदेश का जो स्पेसिफिक एरिया है, इस जगह पर त्रिपुरी के कलचुरी लोग रहते थे। त्रिपुरी आज के समय में जबलपुर को बोलते हैं। तो त्रिपुरी के कलचुरी जो लोग थे, इन लोगों ने यहाँ से लेकर यहाँ तक के राज्य पर अपना कब्जा किया था और इन्हीं लोगों ने इस पूरे क्षेत्र पर धीरे धीरे अधिकार चालू किया। कब? जब चंदेलों ने कलचुरियों को हराना शुरू किया। तो ये है कलचुरी, कलचुरी लोग, और इन कलचुरी का साम्राज्य यहाँ तक था। लेकिन जब यहाँ पर चंदेल आना शुरू हो गए तो ये कलचुरी यहाँ से शिफ्ट होकर इस जगह हो गए और यहाँ पर ये क्षेत्र हो गया पूरा का पूरा इनका डाहल का क्षेत्र। तो डाहल इनकी राजधानी भी थी त्रिपुरी के कलचुरियों की, एक राजधानी डाहल थी। उसके बाद डाहल में इनकी दाल नहीं गली, कुछ नहीं हुआ, तो वापिस ये वापस आ गए त्रिपुरी में और इनकी लास्ट ब्रांच जो बची वो ब्रांच इनकी बस केवल त्रिपुरी तक सिमट के रह गई। जबकि शुरुआत कहाँ से हुई थी? माहिष्मती। माहिष्मती के कलचुरी कहलाते हैं ना। तो स्टार्टिंग इन कलचुरियों की हुई थी माहिष्मती से। माहिष्मती से राष्ट्रकूटों ने भगाया, तब यहाँ आए और उसी की एक ब्रांच यहाँ चली गई, यहाँ से चंदेलों ने भगाया और चंदेलों से फिर ये लोग इस जगह पे जाके रहने लगे। तो इसका जो सेकंड वाला नाम आपको इतिहास में देखने को मिलेगा रीजन में, वो रीजन मिलेगा डाहल क्षेत्र, बघेलखंड का। इसके बाद आप आगे बढ़ो, तेरहवीं से लेकर चौदहवीं शताब्दी में इस क्षेत्र का नाम आपको जो मिलेगा वो नाम मिलेगा भट्टा गहोरा। भट्टा गहोरा, ये नाम सुना है आपने? तो सुना ही होगा। Bhatta Gahora, this region is basically situated in the Chitrakoot district right now. आज की जो बात कर रहे हैं, ये भट्टा गहोरा एक स्थान है जिसको आज के समय में ये चित्रकूट के जिले में स्थित है। तो उसके बाद में तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी के बाद में जब धीरे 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 इस क्षेत्र का और उत्थान, डेवलपमेंट शुरू हुआ, क्योंकि उस समय पर ये पूरा जंगली एरिया था, जंगली एरिया की वजह से ये आठवीं राज्य कहलाता था, जंगलियों का क्षेत्र। उसके बाद चेंज हुआ नाम, फिर नाम चेंज हुआ, तो नाम चेंज होते होते अब नाम हो गया भट्टा गहोरा। तो भट्टा मतलब भट्ट नाम के कुछ राजा महाराजा रहते थे, उनने एक क्षेत्र लिया था, स्पेसिफिक नाम है गहोरा। तो गहोरा जो स्पेसिफिक लोकेशन है, this location is situated in the Chitrakoot district. यहाँ पर।
गहोरा। गहोरा, भट्टा गहोरा। क्लियर है? अब इस भट्टा गहोरा में धीरे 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 बघेल राजवंश के लोगों ने आना शुरुआत की। और बघेल वंश बघेल वंश के जो लोग थे, जिनको आप लोग बघेल बोलते हो, उन बघेलों ने इस क्षेत्र में आकर धीरे धीरे अपनी राजधानी स्थापित की। राजधानी स्थापित करने के बाद में अब ये क्षेत्र धीरे धीरे डेवलप होना शुरू हुआ। अगर आप किसी क्षेत्र में राजधानी बना देते हो तो वहाँ पर डेवलपमेंट कराते हो, क्षेत्र धीरे धीरे डेवलप होता है, ग्रूम करता है और ग्रूमिंग होने के बाद में उस क्षेत्र की, वो क्षेत्र का विकास होगा। अब इसके बाद पंद्रहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी में अब ये क्षेत्र बांधवगढ़ के नाम से जाना जाने लगा। पूरा का पूरा क्षेत्र बांधवगढ़ के नाम से जाना जाने लगा। और ये बात कब की है? ये बात है जब इसी सेम पीरियड में दिल्ली में मुगलों ने अपना अधिकार कर लिया था और मुगलों में मेन मुगल साम्राज्य का जो मेन व्यक्ति था वो था अकबर। और अकबर के समकालीन इस राजवंश में एक व्यक्ति था जिसका नाम था राजा रामचंद्र। तो राजा रामचंद्र के समय पे इस क्षेत्र में और डेवलपमेंट हुआ और और डेवलपमेंट होने के बाद में अब ये क्षेत्र यहाँ से कन्वर्ट होके इस नाम से जाना जाने लगा। इसका मतलब ये बात ज़रूर, ये बात रही होगी पंद्रह के आसपास की। पंद्रह में ये आप तो डेट भी याद नहीं रखना तो कुछ मत रखो, सिंपल बस नाम याद रख लो कि बस इस नाम से ये नाम, इस नाम से ये नाम, इस नाम से ये नाम से ये जाना जाता है। तो बांधवगढ़ के नाम से जाना जाने लगा और इसी नाम को रखने के बाद बघेल डायनेस्टी के जितने भी आगे चल के किंग हुए उनको आप एक और नाम से प्रोनाउंस करते हो, बांधवेश। बांधवेश क्यों बोलते हो आप? बांधवेश एक वर्ड यूज किया जाता है राजा महाराजाओं के नाम के आगे, बांधवेश। क्यों? बांधवगढ़ के नरेश। तो नरेश का मतलब क्या होता है? किंग। तो जो नरेश बांधवगढ़ से बिलोंग करते हैं वो हुए बांधवेश। तो बांधवगढ़ जब इन्होंने अपनी राजधानी बना ली, उस एरिया को और डेवलप करना शुरू किया, तो एक छोटी सी जगह जहाँ से इन्होंने अपने आप की स्टार्टिंग की थी, अपना एक पॉइंट बनाया था भट्ट गहोरा, धीरे धीरे वहाँ से ग्रूम करते हुए इस क्षेत्र को डेवलप करते हुए इन्होंने आज एक बांधवगढ़ में कन्वर्ट कर दिया। तो बांधवगढ़ में इनने कन्वर्ट किया पंद्रहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी के पीरियड। अब यहाँ से आगे बढ़ो, सोलहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के पीरियड में, सोलहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के पीरियड में अब ये क्षेत्र और डेवलप होना शुरू हो गया, जब इसका मुगलों के साथ में पारस्परिक संबंध बढ़ना शुरू हुआ। और मुगलों के साथ में जब संबंध बढ़ना चालू हुआ तो मुगलों ने आना जाना चालू किया, तो ये जंगल का एरिया और डेवलप होना शुरू हुआ। अब ये एरिया कन्वर्ट होके हो गया रीवा का क्षेत्र। या तो आप इसको रीवा बोल सकते हो या आप इसको रेवांचल बोल सकते हो। तो अब ये क्षेत्र बांधवगढ़ से कन्वर्ट होके हो गया रेवांचल या रीवा।
और ये प्रोसेस हुई थी राजा विक्रमाजीत के समय पे, जब बांधवगढ़ के नरेश थे राजा विक्रमाजीत सिंह और ये थे जहांगीर के समकालीन। तो ये बात है बेसिकली 1605 1605 में अब ये क्षेत्र कन्वर्ट हो गया सत्रहवीं शताब्दी के आसपास में, और सत्रहवीं शताब्दी के आसपास अब बांधवगढ़ से भी डेवलप हो गया, और बांधवगढ़ से डेवलप होते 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 ये पूरा क्षेत्र कन्वर्ट होके हो गया रीवा, और रीवा के बाद 18वीं शताब्दी तक ये क्षेत्र हो गया क्या? तो क्षेत्र का इतिहास अगर आपको देखना है, केवल क्षेत्र का इतिहास, तो क्षेत्र का इतिहास कुछ इस तरीके से आपको दिखता है। आज जिस बघेलखंड को आप केवल मात्र इन इस नाम से जानते हो, आज आपसे पूछता है कोई कि बघेलखंड कहाँ है, आप बोलोगे रीवा सतना पन्ना, सॉरी क्या कहते हैं, रीवा सीधी सिंगरौली अनूपपुर शहडोल का एरिया। तो अगर आप नटशेल में बताओगे तो ये दो संभाग, और कोई समझ जाएगा अच्छा हाँ इस संभाग की पूरी डिस्ट्रिक्ट ये है। लेकिन अगर ऑल ओवर हिस्टोरिकल एस्पेक्ट में बात करेंगे तो एक समय पे इसका नाम यहाँ से शुरुआत होती है और उसकी हायरार्की कुछ इस तरीके से चलती है। क्लियर है? कुछ पूछना है? नहीं, ये तो अपन डिटेल में पढ़ेंगे सब, अभी तो केवल ब्रीफिंग चल रही है। अभी हम अभी हम अभी हमने बघेल डायनेस्टी शुरू ही नहीं किया, अभी तो हम केवल बघेल डायनेस्टी पे कहाँ आए हैं, अभी केवल बांधवगढ़ का इतिहास देख रहे हैं केवल। कि हम लोग बोलते हैं ना बांधवगढ़ की बघेल डायनेस्टी, या फिर बोलते हैं बघेलखंड के बघेल, तो वो बघेलखंड जो वर्ड यूज करते हैं हम लोग, इस वर्ड इस वर्ड का इतिहास क्या है? जब हम बघेल वंश पढ़ेंगे ना तब हम एक एक राजा या फिर उस राजा के इंपॉर्टेंट काम देख ही लेंगे सारे। डेफिनेटली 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 इसमें अगर आपको थोड़ा सा और बताऊं तो अभी देखो इन लोगों ने क्या करा कि सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें थोड़ा सा कन्फाइंड कर दिया कि आपको जो भी पढ़ना है in the geographical reference of MP, Madhya Pradesh की भौगोलिक संदर्भ में। लेकिन अगर आपके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ये यूपी लगता है पूरा, ठीक है, और इस यूपी के बाद ये छत्तीसगढ़ लगता है। <clears throat> बघेल डायनेस्टी का मैक्सिमम एरिया छत्तीसगढ़ में आता था और कुछ एरिया यूपी में आता था। 1947 तक यही स्थिति रही जो आप बोल रहे हो। 1947 में जब ब्रिटिशर्स यहाँ से गए और उसके बाद में पूरे एमपी को कंसोलिडेट करने की बात आई, तो उस केस में इस बघेल खंड इस बघेलखंड को यहाँ पर एक नया नाम दिया गया और वो नाम दिया गया मध्य प्रांत, जिसको आप इंग्लिश में बोलते हो सेंट्रल प्रोविंस। इस सेंट्रल प्रोविंस को इस सेंट्रल प्रोविंस के अंतर्गत यूपी भी आता था और छत्तीसगढ़ भी आता था। क्योंकि छत्तीसगढ़ हमारे साथ ही रहा 1956 तक 47 के बाद से यूपी की जो स्पेसिफिक रियासतें इसके अंदर आती थी, जो मिर्जापुर, रेणुकूट और उसके आसपास का जितना एरिया, उस सोनभद्र का जितना एरिया लगता था, वो सारी की सारी हमने यूपी को दे दी। और उसके बाद में एक पूरा कंसोलिडेट वे में हमने मध्य प्रदेश का वो पार्ट बनाया जिसे हमने मध्य प्रांत नाम दिया। और इस मध्य प्रांत को, मतलब हम 1947 से थोड़ी आगे की बात कर रहे हैं, तो 1947 में हमने इसे एक नया नाम दिया मध्य प्रांत। और इस मध्य प्रांत से पहले इसका जो स्पेसिफिक नाम था वो नाम था विंध्य क्षेत्र। विंध्य क्षेत्र, विंध्य क्षेत्र क्यों था? इसको देने का रीजन था कि मध्य प्रदेश के इस एरिए से विंध्यन क्रम का पूरा का पूरा पर्वत निकलता है और विंध्यन क्रम का पर्वत निकलने के कारण चूंकि ये क्षेत्र उसके अंदर सीमित है, इसलिए इसका नाम दे दिया विंध्य क्षेत्र, विंध्य क्षेत्र, विंध्य प्रांत। तो इसके बाद में ये विंध्य प्रांत आगे चलकर कन्वर्ट हो गया मध्य प्रांत में, सेंट्रल प्रोविंस, जिसको आप सीपी और बरार के नाम से जानते हो। तो आप देखोगे ये आगे चल के सीपी के नाम से जाना जाने लगा और इस सीपी की जो यूपी वाली पार्ट थी वो यूपी को दे दी और हमने यही रखा। लेकिन इसके बाद धीरे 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 47 के बाद में इस सीपी के अंदर हम लोग इस वाले पार्ट को और जोड़ देंगे, गोंडवाना वाले पार्ट को। तो गोंडवाना के साथ में हमें यहाँ पर से मिल जाएगा बरार का एरिया, बरार का एरिया। तो यहाँ पर ये हो जाएगा सीपी और बरार। तो सीपी और बरार मिल गया। अब सीपी और बरार तक की स्थिति आ गई 1948 तक की। और उसके बाद में अब बात चली यहाँ से नेहरू जी थे 1948 में पीएम, तो उन्होंने कहा कि कंसोलिडेट करो, कंसोलिडेट करो, ब्रिटिश चले गए नहीं तो टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे इंडिया के, हम लोगों की हालत खराब हो जाएगी। तो कंसोलिडेट कंसोलिडेट करने के चक्कर में इस पूरे एरिया को कंसोलिडेट किया और उसका नाम रखा सीपी और बरार मध्य प्रांत। उसके अंतर्गत आप देखोगे इसकी, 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 बुंदेलखंड की तीनों की 35 रियासतें, जिसको 35 अलग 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 प्रिंसली स्टेट बोलोगे, 35 रियासतों को मिलाकर इसका पूरा का पूरा नाम रखा गया मध्य प्रांत, या फिर आप इसको बोल सकते हो पार्ट ए। एमपी का गठन part A, part B, part C से मिलकर हुआ है ना। तो हम लोग तो गठन बाद में पढ़ेंगे, लेकिन गठन का इतिहास तो कुछ ऐसे होकर जाएगा। इसमें हो सकता है यूपी की कुछ हो, लेकिन अगर यूपी आज हमारे साथ होता तो हम यूपी की रियासत भी पढ़ लेते। 2000 के बाद छत्तीसगढ़ हमसे अलग हो गया, तो हम क्यों बिलासपुर, जसपुर या फिर रायपुर जैसी रियासतों के बारे में पढ़ें।
जबकि हमारे सिलेबस में वो है ही नहीं। तो हम बघेलखंड का इतिहास केवल वहीं तक पढ़ेंगे जिस बघेलखंड की बाउंड्री मध्य प्रदेश तक रहती है। तो इसीलिए हम लोग जिस बघेलखंड को आज जानते हैं उसके अंदर हमारे मध्य प्रदेश के दो डिवीजन आते हैं। तो वो दो डिवीजन के अंदर जितनी डिस्ट्रिक्ट आती हैं हम उतनी डिस्ट्रिक्ट का इतिहास पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद जो हुआ वो तो गया, तो उस पर बात करने से भी क्या होगा, तो वो हमारे मतलब का है ही नहीं कि यूपी क्या ले गया, छत्तीसगढ़ क्या ले गया हमसे। ठीक है, आगे बढ़े। तो ये जो बात चल रही थी, ये एक बात थी, केवल एक बात थी जिसके बारे में मैंने आपको बघेलखंड का केवल क्षेत्र बताया था। अब इसका दूसरा डायमेंशन हम लोग जो ले रहे हैं इसी का, वो डायमेंशन है यहाँ पर इस बघेलखंड का जो क्षेत्र था, अभी आपने क्षेत्र का इतिहास देखा, अब इस बघेलखंड का राजवंशों का इतिहास देख लेते हैं। राजवंश या फिर पूरे के पूरे बघेलखंड के अंदर आने वाले जो राजाएं हैं, राजा, उन लोगों के इतिहास, बघेलखंड के अंदर आने वाले राजाओं का इतिहास। सुनना मेरी बात, केवल लिखने के लिए मत लिखना, अगर दिक्कत आए तो पूछ लेना। मैंने केवल अभी क्षेत्र का इतिहास बताया था कि ये क्षेत्र इस नाम से, इस नाम से, इस नाम से, इस नाम से, इस नाम से जाना जाता था। अब मैं जो बताने जा रहा हूं आपको, this is totally different from that. अब इसमें क्या है, बघेलखंड के अंदर आज हम लोगों को जो पढ़ना है वो है बघेल वंश। बघेल वंश, लेकिन इस बघेल वंश से पहले भी तो कोई वंश रहे होंगे इस क्षेत्र में। अगर ये राज्य इस नाम से जाना जाता है तो इन पर किसी ना किसी ने तो राज किया होगा। तो जिन्होंने राज किया है हमें यहाँ पर उसका इतिहास जानना है केवल। तब लास्ट में आएगा हमारा कंक्लूजन बघेल वंश। हाँ, जैसे उदाहरण के लिए मैं शुरुआत करता हूं मौर्य वंश से। मौर्य वंश से अब आप में से सबको पता है, सबको पता है मौर्य वंश का मध्य प्रदेश से कोई मतलब नहीं है। मौर्य वंश मतलब वो चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक का वंश, तो वो पटना से, पटना में रहते थे वो लोग। लेकिन उन लोगों का एक क्षेत्राधिकार मध्य प्रदेश के इस वाले एरिया पे भी था। आप कहोगे सर कैसे मान लें, तो मुझे भी तो कोई प्रूफ देना होगा। तो आप देखो मौर्य वंश के इतिहास में एक स्पेसिफिक जगह पे एक स्तूप मिलता है, भरहुत का स्तूप। और ये कहाँ मिलता है? तो ये भरहुत का स्तूप और अशोक के शिलालेख ये बताते हैं कि उसने एक पीरियड में, एक पीरियड में इस क्षेत्र पर राज्य किया था।
तो बेसिकली अगर इसकी स्टार्टिंग प्राचीन भारत से देखें तो स्टार्टिंग का इतिहास कुछ ऐसा जुड़ता है कि इस जगह पर मौर्य वंश आया था। तो मौर्य वंशों के इतिहास सबसे प्राचीन इतिहास है और उस इतिहास को जानने का जो ऑथेंटिक सोर्स हमें दिखता है वो सोर्स हमें कुछ इस तरीके से दिखता है। भरहुत का stupa, Bharhut stupa is situated in Satna और इसको किसने खोजा था? कनिंघम ने सबसे पहली बार डिस्कवर्ड किया था और उसने ये बताया था, अलेक्जेंडर कनिंघम ने खोजा था और उसने ये डिस्कवर्ड करके बताया था कि ये मौर्य काल का है। इसका मतलब मौर्यों का कहीं ना कहीं इंटरफेयर हमारे मध्य प्रदेश में रहा होगा। तो उन्होंने चाहे किसी को हराया चाहे किसी को जीता हो, लेकिन उन्होंने एक शॉर्ट पीरियड के लिए मध्य प्रदेश के अंदर रूल तो किया था। तो बस सबसे पहले वहीं से शुरुआत करेंगे हम लोग। मौर्यों के बाद में क्या आता है? पोस्ट मौर्य, जिसको आप लोग मौर्योत्तर बोलते हो, है ना। मौर्यों के बाद का पीरियड मौर्योत्तर है ना। इस मौर्योत्तर पीरियड में देखो आपको कौन मिलेगा मध्य प्रदेश के अंदर, एक वंश मिलेगा जिसका नाम है माघ वंश, और ये वंश आपको मिलेगा मध्य प्रदेश में शहडोल में। ये इसका इतिहास है। शहडोल एक वंश है जिसका नाम है माघ वंश। माघ, ये मौर्य पीरियड है, ये मौर्य, ये है पोस्ट मौर्य। मौर्य काल में मौर्य खुद थे, मौर्य खुद थे। अशोक, अशोक आठवें को तो हराया ही हराया। अशोक तो आप ये देखो अवंती का वो था मेन राज्यपाल, और अवंती के बाद में आप देखो सांची और विदिशा की राजकुमारी से शादी की थी, और विदिशा की राजकुमारी सांची में से शादी करने के बाद में सांची जैसे स्तूपों को बनवाया। तो अशोक के प्रमाण का सबसे बड़ा उदाहरण तो सांची है। और सांची के बाद में ये भरहुत का स्तूप जिसको आप बोलते हो शुंगों के काल में बना, तो इसकी स्टार्टिंग के कुछ साक्ष्य आपको मौर्यों में दिखते हैं। तो आप चलो इसको भी मत मानो, आप इसको तो नहीं नेग्लेक्ट कर सकते कि नहीं सर हम ये भी नहीं जानते कहाँ है। सांची तो फेमस है ना रायसेन में, तो इस ये तो मौर्यों का सबसे बड़ा प्रमाण है कि वो जरूर मध्य प्रदेश में उन्होंने रूल किया होगा, तो वो सबसे पहली डायनेस्टी है। सेकंड डायनेस्टी में आप आ जाओ पोस्ट मौर्य, जिसको आप मौर्योत्तर काल बोलते हो। उस मौर्योत्तर काल में आप जो देखोगे वो मिलेगा माघ वंश। ये छोटा सा वंश है लेकिन हमारे मध्य प्रदेश के लिए जरूरी है पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से, ये शहडोल वाली जगह पर था। मौर्योत्तर के बाद में नेक्स्ट आता है गुप्ता पीरियड, गुप्त का पीरियड।
गुप्तों के इतिहास में ये क्लियर आइडेंटिफाई है कि गुप्तों ने भले ही इलाहाबाद और बनारस के एरिया में रूल किया हो, लेकिन उनका मैक्सिमम डोमिनेंस का एरिया मध्य प्रदेश रहा था। हमारे पास इस चीज को जानने के साक्ष्य हैं गुप्तों के द्वारा बनाए गए मध्य प्रदेश के सारे इंपॉर्टेंट टेम्पल आर्किटेक्चर, मंदिर स्थापत्य कला। इन मंदिर स्थापत्य कला में भी मैं केवल आपको दो से तीन के यूनिक नेम लिखा रहा हूं, आप देखना। खो का शिव मंदिर, खो का शिव मंदिर, ये डिस्ट्रिक्ट सतना में लगता है और सतना का जो मैक्सिमम पूरा का पूरा एरिया है ये बघेलखंड का एरिया है सारा। खो का शिव मंदिर। दूसरा, हाँ, सब गुप्तों के हैं, सब गुप्तों के हैं। नचना कुठार का मंदिर, इसको आप लिख सकते हो नचना कुठार का पार्वती मंदिर, ये भी गुप्तों के काल का है और ये भी सतना से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा एक आप लिख सकते हो भुमरा, भुमरा का शिव मंदिर। ये सारे के सारे वो लाइव एग्जाम्पल हैं जो आज भी आपको सतना रीवा के एरिया में देखने को मिल जाएंगे, जो बघेलखंड क्षेत्र में आता है। ये क्लियर शो करते हैं कि इस स्पेसिफिक जगह पर, सुनो, इस स्पेसिफिक जगह पर गुप्तों ने एक समय पर राज किया होगा। और इसका भी सबसे बड़ा उदाहरण भानुगुप्त का एरण अभिलेख, जो सती प्रथा का सबसे पहला साक्ष्य है ऑल ओवर इंडिया में। ये तो पीटी का सबसे कॉमन फैक्ट है जो हर हर किसी को रटा होगा। भानुगुप्त का एरण अभिलेख सागर में, तो भले ही सागर में तो वो बाद में पहुंचे होंगे, आए तो पहले बघेलखंड के रास्ते होंगे, सागर तो बुंदेलखंड में लगता है नो डाउट, लेकिन एविडेंस तो है मध्य प्रदेश में ना कि गुप्त आए थे। और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य तो उज्जैन तक पहुंच गया था जीतते जीतते, उज्जैन को उसने अपनी दूसरी राजधानी बनाया था। सब सतना में, पन्ना में है मेरे ख्याल से ये रचना कुठार, हाँ पन्ना में ही होगा, एक बार देख लेना, लेकिन गुप्तों के थ्रू है। ये तो कॉमन फैक्ट है, गुप्त पढ़ोगे जब आप इतिहास में तो बता ही देंगे सर। मेरा मतलब केवल ये कि ये हाँ हाँ पढ़ चुके हो गया गुप्त? नहीं सच पूछ रहा हूँ, गुप्त हो गया क्या? नहीं मैं तो बता ही दूंगा। हाँ हाँ पन्ना, ठीक है ठीक है ठीक है। ये खोखा सतना में है, सही बात है, ठीक है। और ये नचना कोठार का पन्ना, नचना कोठार पन्ना में, और ये सतना में है। बुमरा का, बुमरा का सतना में, बुमरा का शिव मंदिर, हाँ बुमरा का शिव मंदिर।
ध्यान से सुनो अब इधर। इस डायनेस्टी को, इस क्षेत्र पे एक अलग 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 समय पे अलग अलग डायनेस्टियां आई हैं। कभी शुरुआत यहाँ से हुई होगी, फिर यहाँ पर हुई। गुप्तों के बाद में जो पीरियड आया वो कहलाता है गुप्तोत्तर, जिसको हम लोग बोलते हैं पोस्ट गुप्ता। पोस्ट गुप्ता इसको हिंदी में बोला जाता है गुप्तोत्तर। इस पीरियड में, इस पीरियड में कुछ भी नहीं हुआ। इतिहास में आप इस पीरियड में एक स्पेसिफिक पर्सनैलिटी को देखते होगे, हर्ष, है ना। हर्ष का हमारे मध्य प्रदेश से कोई मतलब नहीं है। तो इस पीरियड का जो मैक्सिमम पीरियड था, ये सारा का सारा वैक्यूम पीरियड था। इस पीरियड के लंबे समय के बाद, इस पीरियड के लंबे समय के बाद नाइन्थ से टेंथ सेंचुरी एडी में इस पीरियड को रेगुलेट किया कलचुरी राजवंश ने। कलचुरी राजवंश ने रूल किया इसे। और कलचुरी राजवंश के समय पर ही ये डाहल जो था ना, ये हमारे इस वाले क्षेत्र में रूल करता था पूरा पूरा। तो कलचुरी राजवंश जिसको चंदेलों ने यहाँ से भगाकर यहाँ भेजा था, अब इस क्षेत्र पर बघेलखंड पर ये कलचुरी राजवंश आ गया था। Kalachuri dynasty basically belong to the specific region during the period of ninth से टेंथ सेंचुरी एडी। अब इसके बाद, अब इसके बाद दसवीं से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी तक इन कलचुरियों को हरा दिया चंदेलों ने। तो अब इस जगह पर स्पेसिफिक रूप से रूल करने लगे चंदेल राजवंश। अब इस जगह पर स्पेसिफिकली रूल कौन करने लगा? चंदेल राजवंश आ गए अब इसकी जगह। अब थोड़ा सा ये मिटा दूं, चंदेल राजवंश वाला उधर, ठीक है। तो इन चंदेलों के बाद में इस ग्यारहवीं ग्यारहवीं से लेकर ग्यारहवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी के बीच में यहाँ पर तुर्कों ने आक्रमण शुरू किया। और तुर्कों के आक्रमण के बाद में आप देखोगे महमूद गजनवी जैसे शासकों ने आना शुरू किया, उन्होंने चंदेलों को हरा दिया। तो अब ये पूरा का पूरा एरिया तुर्कों के पास आ गया। अब ये पूरा का पूरा एरिया तुर्कों के पास आ गया, तो तुर्कों के अधीन हो गया महमूद गजनवी के समय पे। अब धीरे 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 देखना, ये एरिया तुर्कों से छिनने के बाद जैसे जैसे तुर्क, तुर्कों का मतलब यहाँ पे मेरा मतलब क्या है, महमूद गजनवी तो ऊपर ही रह गया। तुर्कों ने जब अपने आप को सेटल डाउन कर लिया तो तुर्क मतलब मेरा यहाँ पर मतलब है चाहे वो गुलाम वंश हो, चाहे वो खिलजी राजवंश हो, चाहे वो इसके आगे आने वाला तुगलक राजवंश हो, ये तीनों राजवंश। उसके बाद लोधी तो अफगान थे, तो तुर्क और अफगान बोलते हैं ना हम लोग, तुर्क अफगान। तो तुर्कों ने यहाँ पर राज करना चालू करा इस जगह पे। धीरे धीरे दिल्ली सल्तनत का जब पतन हुआ तो ये क्षेत्र फिर से वीरान हो गया और वीराने के कारण यहाँ पे छोटे छोटे छोटी छोटी जनजातियों के लोग रहने लगे, जातियों के लोग, जिन्हें हम लोग बोलते थे भर, गोंड या फिर सेंगर।
ये जाति के लोग इस जगह पर रहने लगे थे। इस संपूर्ण एरिया में, जिसको आप उसको इसको आप धीरे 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 अलग अलग नामों से जानते हो, उन जगह पर इस इस जाति के लोग रहने लगे थे, जिन्हें आप भर, गोंड या सेंगर के नाम से जानते हो। हाँ, तुर्कों के बाद, इसका मतलब तुर्कों के बाद का मतलब दिल्ली सल्तनत के पतन के बाद, दिल्ली सल्तनत के पतन के बाद, दिल्ली सल्तनत पंद्रहवीं शताब्दी तक रही ना, तो वो ठीक है पंद्रहवीं शताब्दी, इसका मतलब ग्यारहवीं बारहवीं के बाद से तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी तक दिल्ली सल्तनत रही। और उसके बाद में दिल्ली सल्तनत का पतन कब हुआ? पानीपत के युद्ध के फर्स्ट में, जब बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया और इब्राहिम लोदी के हार के साथ ही दिल्ली सल्तनत का पतन हो गया। उस पीरियड से बाबर ने जब तक अपने आप को सेटल्ड किया, इस जगह पर आपको कुछ इस इस तरीके के छोटे छोटे स्पेसिफिक लोग मिलेंगे। भर, गोंड और सेंगर जाति के लोग आपको देखने को मिलेंगे। और अब इसके बाद देखो इधर, अब इसके बाद इन लोगों को धीरे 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 हराना शुरू किया इन लोगों ने, और अब इस क्षेत्र पर रूल करने लगे ये लोग बघेल। और इन्होंने अपना एक पूरा क्षेत्र बनाया है जिसका इन्होंने नाम रखा भट्ट गहोरा का क्षेत्र। तो वो क्षेत्र और ये राजवंश, वो क्षेत्र और ये राजवंश, दोनों को ज्वाइंट कर दोगे आपको पता चल जाएगा एक स्पेसिफिक समय पर इस क्षेत्र का इतिहास किसी एक राजवंश से जुड़ा होगा, उस राजवंश ने किसी एक क्षेत्र पर राज किया होगा। धीरे धीरे राजवंश चेंज होते गए, धीरे धीरे क्षेत्र का नाम चेंज होता गया। एक समय के बाद में आफ्टर ऑल फाइनल कहाँ पर बघेलों के पास आ गए, और ये बघेलों का जो इतिहास जुड़ता है ये अगेन आ जाएगा भट्ट गहोरा से, ठीक है। और भट्ट गहोरा के बाद आप देखोगे ये बघेल धीरे धीरे फाइनली राज करते हैं सब पर, और बघेलों को फाइनली लास्ट इस क्षेत्र पर राज करने वाले जो मेन थे बघेलों के साथ में ब्रिटिशर्स, बघेलों के साथ में ब्रिटिशर्स। तो हमें तो बेसिकली बघेलों तक ही सीमित रहना है, अगर आप यहाँ तक भी रह लेते हैं तो अभी मोर देन सफिशियंट है। बात समझ में आई? एक स्पेसिफिक एरिया का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और उस उस स्पेसिफिक एरिया में जिसको हम बघेलखंड के नाम से जानते हैं, जिसको हम रेवांचल के नाम से जानते हैं, जिसको हम रीवा के नाम से जानते हैं, उस एरिए का अगर आप डायनेस्टी बेस्ड बैकग्राउंड तैयार करोगे तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बघेल वंश तक आने से पहले कुछ इतने अलग-अलग राजा राजवाड़े या राजवंशों से होकर गुजरा है, और उसके बाद तेरहवीं शताब्दी में बघेल राजवंश इस क्षेत्र में आया है। क्या यहाँ तक क्लियर है? तो शुरू करें बघेल राजवंश।
जब मिटाना ही था तो पूरा कर देता। स्टार्ट कर रहे हैं बघेल डायनेस्टी, ठीक है। सारी चीज़ें पता चल गई हैं आपको बघेलखंड के इतिहास पे। अब सबसे पहले जो शुरुआत कर रहे हैं वो शुरुआत कर रहे हैं ओरिजिन ऑफ बघेल, बघेलों की उत्पत्ति। कौन है बघेल? हाँ, बघेल ठाकुर हैं, बघेल राजपूत ठाकुर हैं। नहीं नहीं नहीं, मुझे क्लास नहीं। बघेल कौन है? तो मैं ये अगर सिंपल बात कर रहा हूँ तो बघेल बेसिकली ठाकुर है। अब यहाँ पर बघेलों की उत्पत्ति की बात चल रही है, ओरिजिन ऑफ बघेल। तो आप इसको अभी भी लिखना नहीं है, समझना है। तो जो बात चल रही है यहाँ पर, वो बात चल रही है बघेलों की उत्पत्ति की। तो इसकी उत्पत्ति को हम लोग दो कॉन्सेप्ट से जोड़ते हैं। सबसे पहले हम लोग जो बात कर रहे हैं वो हम लोग जो बात कर रहे हैं वो गुजरात से शुरुआत कर रहे हैं इसकी, ठीक है। और उसके बाद हम लोग जो सेकंड नंबर पर पहुंचेंगे वो पहुंचेंगे, समझ में आ रहा है? तो बस अब मैं ऐसे ही लिखा करूंगा, ठीक है। गुजरात में आपने इतिहास पढ़ लिया प्राचीन काल का, आपने एक राजवंश पढ़ा होगा जिस राजवंश का नाम है बादामी के चालुक्य। हम्म, बादामी के चालुक्य प्राचीन काल का इतिहास हो गया, जिसको आप एंशिएंट इंडिया बोलते हो, हो गया? कोई हाँ कोई ना बोल रहा है। दक्षिण भारत का इतिहास हो गया? नहीं हुआ, ठीक है, छोड़ो ये। आप यहाँ पर आओ। हाँ, अरे छोड़ो छोड़ो, इधर आओ। हाँ नहीं हुआ ना, थोड़ा सा रह गया। हाँ हाँ, गुजरात में, गुजरात में एक जगह है, छोटी सी एक जगह है अनहिलवाड़ा, अनहिलवाड़, ठीक है। तो ये सुनना बात को, आ, पूरे के पूरे अगर ऑल ओवर इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर एक छोटा सा मैप फिर से बना देता हूँ।
अब अगर मैं सिंपल बात कर रहा हूं इस वाले एरिया की, इस वाले एरिया की, और हमारा मध्य प्रदेश यहाँ पर है, मध्य में है इसलिए मध्य प्रदेश है। तो यहाँ पर जो बात चल रही है, अगर आप इंडिया की अगर स्थिति को देखोगे, इस जूलॉजिकल सॉरी ज्योग्राफिकल स्थिति को देखोगे, तो आपको ये कर्नाटक के और महाराष्ट्र के पास में एक स्पेसिफिक डायनेस्टी मिलेगी जिसको बोलते हैं बादामी के चालुक्य। ठीक है, यहाँ पर चालुक्य। तो चालुक्य डायनेस्टी, चालुक्य डायनेस्टी तीन अलग अलग डायनेस्टी हैं। जब आपको इतिहास वाले टीचर पढ़ाएंगे तो वो बताएंगे चालुक्य जो हैं वो तीन अलग अलग डायनेस्टी के हैं। एक कल्याणी के चालुक्य हैं, कल्याण एक जगह है महाराष्ट्र में, तो उसके नाम पर उनका नाम पड़ा कल्याणी के चालुक्य। बादामी एक जगह है कर्नाटक में, बादामी, पट्टडकल, एहोल, ये जगह हैं, इन जगहों पर इन्होंने रहना शुरू करा तो ये कहलाने लगे बादामी के चालुक्य। और ऐसे ही एक चालुक्य हैं जो ईस्टर्न वाले पार्ट में मिलेंगे आपको, ईस्टर्न मतलब पूर्वी भाग में मिलेंगे, वो होंगे वेंगी के चालुक्य। ये सब इन्हीं की ब्रांचें हैं, कोई भाई यहाँ सेट हो गया, कोई भाई वहां सेट हो गया, तो अलग अलग भाइयों ने अलग अलग उनने अलग अलग ब्रांचेस खोलना चालू कर दी, हैं सब चालुक्य। इन चालुक्यों की ब्रांच ने धीरे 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 यहाँ से शिफ्ट करना चालू किया और गुजरात के एरिया में शिफ्ट होना चालू किया। जब ये गुजरात के एरिया में सेटल डाउन हो गए, इन्होंने, इनकी एक ब्रांच ने, इनकी एक शाखा ने, इनकी एक शाखा ने गुजरात के एरिया में सेटल डाउन किया, और जब ये गुजरात के एक एरिया में सेटल डाउन हुए तो इनकी एक शाखा कहलाने लगी सोलंकी। तो ये सोलंकी जो हैं, ये सोलंकी बेसिकली चालुक्य हैं, लेकिन अब इन्होंने अपने आप को टोटली काट के, उस वाली राजनीति से काट के अब ये गुजरात के एरिया में आ गए और गुजरात के एरिया में इन्होंने एक नया पूरी की पूरा अपना वंश चालू किया, सोलंकी वंश। और इस सोलंकी वंश को स्थापित करने वाला एक व्यक्ति था जिसका नाम था मूलराज। मूलराज। और इस मूलराज का इसने जो अपनी राजधानी बनाई थी गुजरात में, ये सोलंकी वंश बनाया इन्होंने, और इन्होंने जो अपनी राजधानी बनाई थी वो राजधानी थी अनहिलवाड़। अनहिलवाड़ कहां पर है ये आज के समय पे? हाँ गुजरात में, तो गुजरात में प्रॉपर कहाँ? अनहिलवाड़। पाटन डिस्ट्रिक्ट का नाम सुना है? पाटन, पाटन डिस्ट्रिक्ट को उस समय पे अनहिलवाड़ बोलते थे। आज जिसको पाटन बोलते हो ना, मैप पे जाके घर पे देख लेना पाटन कहाँ है, आपको पता चल जाएगा, वही अनहिलवाड़ है, उसकी बात चल रही है।
क्लियर है यहाँ तक? इस हायरार्की को, इस हायरार्की को कंटिन्यू आगे बढ़ाया इसके बच्चे ने कुमारपाल। देखना चीजें कैसे चल रही हैं अभी। कुमारपाल ने इस हायरार्की को आगे बढ़ाया। मूल राज से ये हायरार्की चालू होती है सोलंकियों की। ये भी सोलंकी राजपूत हैं, ये भी ठाकुर हैं। इन लोगों ने मूल राज की हायरार्की को इसके पुत्र कुमारपाल ने आगे बढ़ाया। कुमारपाल के बाद उसका पुत्र हुआ अर्णोराज। अर्णोराज ये इसका पुत्र है। और इसके बाद अर्णोराज के बाद इसी हायरार्की से ये लोग आगे चलकर गुजरात में सेटल डाउन हो गए, गुजरात में रहने लगे। मूलराज की लड़ाई हुई थी, मूलराज की भी लड़ाई हुई थी। इसने जैसे मोहम्मद गौरी के बारे में बोला जाता है उसने बहुत अलग अलग लड़े, लेकिन वो महमूद गजनवी इतना इतना ज़्यादा वो नहीं था वारियर। महमूद गजनवी लाइफ में एक भी युद्ध नहीं हारा, ठीक है। ये मोहम्मद गौरी हारा भी, जीता भी, हारा भी, जीता जीता भी। ये सोलंकी राजवंश के राजा इसी से लड़ाई हुई थी उसकी, जिसकी मूल राज से बात चल रही, ये वो ही है जिससे लड़ाई हुई थी जब इसने सोमनाथ पे आक्रमण किया था। तो यहाँ पे जो बात चल रही है कुमारपाल, इसका उसके बाद सन आया अर्णोराज। इस सुनो, इस अर्णोराज ने अपनी मौसी का, इसकी मौसी का एक लड़का था, इसकी मौसी के लड़के को इसने एक जागीर दी यहाँ पर, और वो जागीर जो दी वो जागीर थी बघेलवाड़ी जागीर। उसी जगह पर गुजरात में वो जागीर जो दी थी वो जागीर थी बघेलवाड़ी। और उस बघेलवाड़ी जागीर को मतलब एक स्पेसिफिक लैंड का एरिया दे दिया अपने भाई को ही, जो कजिन था उसका, उस कजिन को दे दिया कि चल यार तू ये एरिया ले ले। और उसके बाद में आगे चलकर इस अर्णोराज के बाद में जो आगे चलकर जितने भी इंपॉर्टेंट सोलंकी आए, उन सारे सोलंकियों ने इस स्पेसिफिक लोकेशन में रहने के कारण अब अपना नाम का जो सरनेम था उस सरनेम के बाद में उस सरनेम के साथ में बघेलवाड़ी बघेलवाड़ी लगाना शुरू कर दिया। और उसकी शुरुआत जो हुई वो शुरुआत हुई व्याघ्रदेव। ये जो व्याघ्रदेव है ये इसकी मौसी का लड़का था अर्णोराज की। अर्णोराज ने इसको एक जमीन दी, वो जमीन कहलाई बघेलवाड़ी। और बघेलवाड़ी क्षेत्र में रहने के कारण कालांतर में सोलंकी राजवंश के अन्य उत्तराधिकारी बघेल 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 नाम से जाने जाने लगी, क्योंकि ये उस स्पेसिफिक लोकेशन में प्रॉपर सेटल्ड हो गए थे। अब ये उनकी पूरी हायरार्की हो गई थी सारी की सारी। तो ये लोग व्याघ्रदेव और व्याघ्रदेव के बाद से आगे के जितने भी लोग हैं वो सब सारे के सारे बघेल कहलाने लगे। तो बघेल वंश का, बघेल वंश का जो इतिहास जुड़ता है, बघेल वंश का इतिहास यहाँ से शुरुआत होती है उसकी। और उसके बाद उसके बाद ये जो व्याघ्रदेव है, ये व्याघ्रदेव आगे की तरफ अपना मूवमेंट चालू करता है। व्याघ्रदेव के बारे में एक बात बोली जाती है, व्याघ्रदेव दो दो अलग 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 स्टोरी है इनकी। तो पहली प्रोमिनेंट जिसपे सारे के सारे मध्य प्रदेश के इतिहासकारों ने साथ होके जो एक पूरा का पूरा यूनिनिमसली सपोर्ट दिया है वो है व्याघ्रदेव और उनके दो लड़के भीमल देव और बीसल देव। ये तीनों के तीनों प्रयाग की यात्रा के लिए गए थे। प्रयाग मतलब इलाहाबाद, इलाहाबाद की यात्रा के लिए गए, तीर्थ यात्रा के लिए। तीर्थ यात्रा करके जब ये वापस आ रहे थे तो वापस आते समय ये जो संपूर्ण एरिया है कालिंजर का एरिया, ये कालिंजर के एरिए पर उस समय पर भर राजाओं का अधिकार था। भर, मैंने आपको बताया था, भर, गोंड और सेंगर, तो इस तरीके के जाति के राजाओं का अधिकार था। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ समय के लिए थक गए थे तो शेल्टर पॉइंट लिया या थोड़ा आराम कर लेते हैं, और आराम के केस में ये उस जगह पर रुके। रुकने के बाद में उससे थोड़ी दूरी पर एक जो छोटी सी जगह थी जिसका नाम था ये भट्टगौरा, इस जगह पर लोधियों का अधिकार था। ये लोधी कौन है? ये लोधी वो लोधी हैं जिनकी मेन ब्रांचेस दिल्ली पे रूल कर रही है। इसका मतलब आप समझ सकते हो, इसके साथ में ये एक जगह है जो दिल्ली है, और इस दिल्ली में इस समय पर लोधी राजवंश का अधिकार है। मतलब ये लास्ट राजवंश है दिल्ली सल्तनत का, लोधी। सैयद के बाद यही आए थे, है ना, लोधी। तो उनकी ब्रांचेस के छोटे मोटे उनके सिपह सालार या उनके प्यादे, चेले चपाटे टाइप के, उन लोगों ने इस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया, इस क्षेत्र पर। तो यहाँ पर आ गए लोधी, और इस क्षेत्र पर रह रहे थे भर राजा, और छोटे मोटे एरिए पे यहाँ पे कहीं पे सेंगर रह रहे होंगे। इन लोगों को क्या करना है इन सबसे, ना इनकी ये जमीन ना इनको कोई मतलब। ये लोग तो यहाँ पे बस केवल रुकने के लिए आए थे। भर राजाओं के अधीन एक एक स्पेसिफिक एरिया था, मडीफा का किला, मडीफा फोर्ट। इस मडीफा फोर्ट में ये थोड़े समय के लिए दोनों, ये बाप बेटे तीनों मिलकर कुछ समय के लिए शेल्टर लेते हैं, रुकते हैं। रुकने के केस में जब उसे पता चलता है इस भर राजा को कि कोई गुजरात से आया है और यहाँ पे रुका रुका हुआ है और वो बहुत बारियर लोग हैं, ठाकुर लोग हैं, तो ऐसे केस में वो इनके पास पहुँचता है, इनको थोड़ा सा मतलब वो देता है सुविधाएं, और उनको बताता है कि ये लोधी हैं, लोधी लोगों ने हमारी ज़मीन पर आकर कब्जा कर लिया और हमारे सारे के सारे एरिया को कैप्चर्ड कर लिया, अगर आप हमारी मदद कर दो इस केस में तो हम आपका ज़िंदगी भर ग्रेटिट्यूड रख, रखेंगे। तो ऐसा ही उन लोगों से बोलते हैं। और ऐसे केसेस में फिर जो जो व्यक्ति था व्याघ्रदेव, ये व्याघ्रदेव जिसकी यहाँ पर मैं बा, बात कर रहा हूँ, ये व्याघ्रदेव और इसके दो पुत्र।
भीमल देव और बीसल देव, ये तीनों जो इस किले में रुके हुए थे, ये लोग अब इस भर राजा की मदद शुरू कर देते हैं। और भर राजा की मदद करने के बाद ये इस लोधियों के जो, यहाँ पे लोधियों के जो सामंत थे, ये लोधी सामंत जो इस एरिया पे, स्पेसिफिक एरिया पे रूल करे करे हुए थे, ये स्पेसिफिक एरिया ये है, इस एरिया पे जिन्होंने रूल किया था, वहाँ से इनको मार के भगा देते हैं। Finally they defeated to Lodhi Samant या Lodhi feudal and they conquered this specific area. और जब ये इस स्पेसिफिक एरिया को जीत जाते हैं तो उनको तो ये एरिया चाहिए नहीं था, वो तो गुजरात वापस जा रहे थे। ये भर राजा इनसे बोलता है कि आपने मेरी बहुत बड़ी मदद की और इस मदद के लिए अब मैं आपको ये एरिया खुद ही दे देता हूँ। और उसके बाद वो यहाँ पर विलिंगली ये पूरा का पूरा एरिया ट्रांसफ़र कर देता है, हैंड ओवर कर देता है इसके लिए। तो जो एरिया भर राजाओं का था, लोधियों से छीनने के बाद में ये लोगों के पास आ जाता है और ये और दोनों पुत्र के साथ में अब फाइनली फ़र्स्ट सेटल डाउन हो जाती है ये इस एरिया में। और यहीं से मध्य प्रदेश के अंदर बघेल राजवंश की शुरुआत हो जाती है। मध्य प्रदेश के अंदर बघेल वंश की शुरुआत होती है इस वाले एरिए से और इस वाले एरिए को जिसको मैं पहले भी बता चुका हूँ, ये एरिया इस नाम से जाना जाता है आज के समय में। और यहाँ पर अब सुनना पहले, अभी कंक्लूजन नहीं हुआ। इस जगह पर ये जो इंपॉर्टेंट व्यक्ति था, केवल ये रहता है, बाकी बाप और बेटे ये वापस गुजरात चले जाते हैं। ये बाप और बेटे कहते हैं कि हमें कोई मतलब नहीं है, हम तो गुजरात से आए थे, वापस गुजरात जा रहे हैं। ये गुजरात में जाकर ये अर्णोराज और उसके वंशजों को फिर आपस में इनकी पारिवारिक लड़ाई होती है और हराने के बाद में अब ये सोलंकियों की जगह पर गुजरात में बघेल वंश चालू कर देते हैं। ये ये और ये यहाँ से चले जाते हैं। अब मध्य प्रदेश में बचा, मध्य प्रदेश में बचा केवल ये व्यक्ति ये व्यक्ति 1234 में मध्य प्रदेश के इस क्षेत्र में सबसे पहली बार बघेल वंश की स्थापना करता है। और इसी के साथ में मध्य प्रदेश में बघेल वंश की स्थापना की शुरुआत मानी जाती है। अब आप कहोगे, सर, कैसे मान लें? वीर भानुदय काव्यम पूरी बघेल डायनेस्टी को जानने का सबसे ऑथेंटिक सोर्स है। ये एक पुस्तक है जिसका नाम है, इसे लिखा था इसने माधव उरब्य, ये एक राइटर है जो इस डायनेस्टी के एक किंग थे वीर भानु, वीर भानुदय बघेल, उनके दरबार में था। उन्होंने ये किताब लिखवाई थी कि मेरे पूरे वंश का इतिहास लिखो। इसके इतिहास के सोर्सों से ये पता चलता है कि बघेल वंश की उत्पत्ति कुछ गुजरात के सोलंकी वंश के साथ जुड़ती है और उसकी हायरार्की कुछ इस तरीके से यहाँ आती है। मध्य प्रदेश में बघेल वंश को स्थापित करने वाला जो मेन व्यक्ति था वो था व्याघ्रदेव, और इस व्याघ्रदेव के पुत्र भीमल देव ने फाइनली सेटल्ड किया था क्या, बघेल वंश 1234 में सबसे पहले, या दैट मीन्स थर्टीन सेंचुरी की बात चल रही है। थर्टीन सेंचुरी में पहली बार ये आपको यहाँ पर दिखेगा। बारह सौ चौंतीस, बारह सौ छत्तीस ऑलमोस्ट, चौंतीस ऑब्लिक छत्तीस ऐसा ही है, छत्तीस कर लेना, नहीं तो चौंतीस ऑब्लिक छत्तीस देख लेना, मेरे को एक्चुअल एक्यूरेट। ये माधव उरव्य, माधव उरव्य। और राजधानी कौन सी है पहली? अरे भट्ट गौरा। क्वेश्चन आया इस बार पीटी में, अब आपको तो देना नहीं है एग्जाम इसलिए बात अलग है, लेकिन तीन क्वेश्चन बने हैं इतनी बड़ी रामायण से मेरी। अगर जिसने इस बार पीटी दिया होगा उसको पता होगा मैंने तीन क्वेश्चनों का हल दे दिया। कौन कौन से? हाँ भट्ट गौरा, हाँ, और वो ये रीवा के, रीवा किसके समय पर राजधानी बनी? बघेलखंड की राजधानी रीवा किसके समय पे बनी? मैंने बताया विक्रमाजीत। विक्रमाजीत का क्वेश्चन बना इस बार पीटी में, और एक और क्वेश्चन बना है कोई, तीन क्वेश्चन बने हैं इससे, ये केवल कहानी किस्सों से। बीसल देव, बीसल देव।
इस डायनेस्टी के राजा महाराजाओं ने बहुत ज़्यादा कुछ किया नहीं है इतिहास में, उतने पॉपुलर नहीं है, उतने पॉपुलर नहीं है जितने बुंदेले और गोंड हैं, उतने पॉपुलर नहीं है इतिहास में, क्योंकि इनिशियल फेज में इस डायनेस्टी के जितने भी राजा आपको मिलेंगे या तो वो आपने आसपास के सरकियों के साथ में संबंध रखे हैं उन्होंने, या फिर यहाँ पर आप देखोगे दिल्ली सल्तनत के साथ, या फिर दिल्ली सल्तनत के पतन के बाद में मुगलों के साथ में। तो बहुत ज़्यादा प्रभावी आपको नाम नहीं मिलेंगे उनके। तो आप इतना क्यूरियस मत होना कि सर एक एक राजा को जानना है, कुछ भी नहीं मिलेगा, कोई इंपॉर्टेंट वर्क नहीं है उन लोगों के, कोई भी इंपॉर्टेंट काम नहीं है, कोई भी। तो जितने इंपॉर्टेंट हैं हम लोग उस पर तो डिस्कस सारे कर ही लेंगे। मिटा दूं? वैसे ये नोट्स मैंने दे दिए सारे आपको, मैंने खुद ही के दे दिए बनाकर, तो ये आपको सारे वैसे भी हो सकता है वो आज या कल मैं आपको डिस्ट्रीब्यूट कर दें, तो आप समझ भी लो तो उससे भी काम हो सकता है। हो गया? अब देखना, एक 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 कोरिलेशन बता रहा हूं मैं आपको, अगर ये थोड़ा सा दिमाग में आ गया तो पूरी बघेल डायनेस्टी आपको समझ में आ जाएगी। ये वाला पार्ट मिटा दूं? ये थोड़ा सा पार्ट मिटा देता हूं। अगर मैं बघेल वंश के इतिहास की बात कर रहा हूं यहाँ पर, और मैंने उसकी स्टार्टिंग बता दी, आपको ओरिजिन पता चल गया। अब ओरिजिन पता चल गया, अब हमें केवल 1947 तक जाना है, जो आपके सिलेबस की डिमांड है कि प्रत्येक राजवंश को उठाओ और उठा के उसका इतिहास पढ़ो 1947 जब तक देश आज़ाद नहीं हो गया। तो ये बघेल राजवंश के बारे में पता चल गया कैसे इसका उद्भव हुआ। अब ये बघेल राजवंश इस स्पेसिफिक क्षेत्र में है और ये जो पीरियड है ये पीरियड तेरहवीं शताब्दी का है, थर्टीन सेंचुरी एडी का पीरियड है, थर्टीन सेंचुरी एडी का पीरियड है। इस साइमल्टेनियसली इस पीरियड में इसके कंटेम्प्रेरी अगर पावर को आप देखोगे तो आपको पता होगा रीवा के पास में जस्ट यूपी का बॉर्डर लगता है, यूपी का बॉर्डर लगता है कि नहीं? तो यूपी का बॉर्डर का जो पार्ट है वो उसमें ईस्टर्न यूपी लगता है। इस ईस्टर्न यूपी में इस समय पर एक राजवंश था जिसको बोलते हैं जौनपुर के सरकी राजवंश। सरकी राजवंश बहुत इंपॉर्टेंट है, इतिहास में पढ़ा था सरकी राजवंश, हाँ, इब्राहिम शाह सरकी वगैरह है ना, तो वो सारा सरकी राजवंश यहाँ इंपॉर्टेंट है। इसी पीरियड में, इसी पीरियड में।
आप बोलोगे सर मध्य प्रदेश में क्या हो रहा था? इसी पीरियड में मालवा वाला जो क्षेत्र था, ये मालवा वाला जो संपूर्ण क्षेत्र, ये मुगलों के और उससे पहले सल्तनत के अधीन था। तो सल्तनत के अंदर इस क्षेत्र में भी सल्तनत की एक छोटा सा पार्ट रहता था, जिसको आप बोलते हो मालवा की सल्तनत, मालवा सल्तनत। और इस मालवा सल्तनत के अंदर यहाँ पर भी आप देखोगे इंपॉर्टेंट रूलर रहता था महमूद खिलजी। सुनना एक बात ध्यान से, इस स्पेसिफिक मालवा सल्तनत की जब मैं बात करता हूँ, इस मालवा सल्तनत की शुरुआत होती है सबसे पहले गौर राजवंश के साथ। गौर राजवंश जिसकी स्थापना करता है दिलावर खां गौरी, उसके बाद उसका लड़का आता है होशंग शाह गौरी, है ना। तो आप इसको गौर राजवंश भी बोल सकते हो, गौरी राजवंश भी बोल सकते हो। इस राजवंश के बाद में इस जगह पर दूसरा जो राजवंश आता है ये है खिलजी राजवंश। इस खिलजी राजवंश में आपको ये खिलजी वही खिलजी हैं जो इस समय पर दिल्ली में रूल कर रहे थे। अलाउद्दीन और उसके वो छोटे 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 चेले चपाटे टाइप के लोग वो धीरे धीरे आकर मालवा में शिफ्ट होना शुरू कर देते हैं। मतलब मालवा मतलब हमारे एरिया में। और अगर इसमें भी अगर मैं बात करूं तो कौन सा एरिया? धार और स्पेसिफिकली मांडू का एरिया। तो धार और मांडू के एरिया में ये लोग धीरे धीरे रहना शुरू करते हैं वहां पर। तो ये खिलजी हो गया। खिलजी के बाद में इसी पीरियड में आपको जो लास्ट इंपॉर्टेंट व्यक्ति दिखेगा वो दिखेगा बाज बहादुर। तो ऐसे इसकी हायरार्की जाती है कुछ इस तरीके से इसका इतिहास। इस समय पर जब यहाँ पर बघेलों ने अपने आप को स्थापित किया था, सिमिलरली इस समय पर यहाँ पर जो व्यक्ति था वो थे महमूद खिलजी। या आप महमूद खिलजी का नाम भी भूल जाओ, सिंपल याद रखो खिलजी सल्तनत। खिलजी सल्तनत थी। इस खिलजी सल्तनत के साथ इसके जो भी रिलेशन है वो बात की बात है। यहाँ पर इसके साथ खिलजी सल्तनत है सिमिलर, यहाँ पर इसके साथ में ये सीधा सीधा लोधियों के साथ में लड़ाई चल रही है इसकी, और लोधियों की सरकियों के साथ में जबरदस्त टसन है। क्यों? क्योंकि लोधी जब वीक होना शुरू हुए थे तो धीरे धीरे सरकियों ने अपने आप को आजाद कर दिया, और लोधियों ने ये कसम खाई थी फिर कि अब तो इनको पकड़ना है वापस। बहलोल लोधी के समय पे जौनपुर को इन्होंने इंडिपेंडेंट कर दिया, और जौनपुर को इंडिपेंडेंट करके इन्होंने एक अलग सरकी राजवंश की स्थापना कर दी। बहलोल तो मर गया, उसके बाद उसका लड़का आया सिकंदर लोधी, उसने कहा मैं देखता हूं इन्हें, दोबारा से पकड़ के पूरे जौनपुर को दिल्ली सल्तनत के अंदर, तो दोबारा से उन्होंने उसको उसमें रख लिया। इसको इन दोनों की लड़ाई में ये पिस गया बघेल राजवंश। क्यों?
ये यूपी बिल्कुल पास में लगता था तो ये इसको पसंद करता था और ये लोग आपस में मिलके रहते थे और इनके मिलने के चक्कर में ये लोग इनसे बहुत नफरत करते थे। इसीलिए आप देखोगे दिल्ली सल्तनत के पीरियड में कभी भी बघेल राजवंश और दिल्ली राजवंश के पीरियड में कभी भी इनके जो संबंध है मैत्रीपूर्ण नहीं रहे, कभी भी, क्योंकि उन्हें मालूम था दिल्ली बहुत दूर है, अगर कोई संकट हमारे पास आया, वो संकट क्या हो सकता है? वो संकट नीचे से आने वाला गोंडों का हो सकता है, वो संकट यहाँ से आने वाले बुंदेलों का हो सकता है। कोई भी बुंदेला आके इनसे कुछ भी छीन सकता है, कभी भी लड़ाई कर सकता है। मैयर इनके पास था, मैयर इनके पास था, पहाड़ सिंह बुंदेला ने अटैक किया, पहाड़ सिंह बुंदेला ने मैयर छीन के ले गया और उसके बाद से बघेलों के पास कभी मैयर नहीं आ पाया। जबकि इनिशियल फेज में मैयर बघेलों की प्रॉपर्टी थी, लेकिन बाद में जाके बुंदेलों की हो गई। बाद में जब ब्रिटिशर्स आए तो ब्रिटिशर्स ने भी ये बोला नहीं अब ये इनकी रहेगी, सनद भी दे दी उसकी। और सनद देने के बाद में अब मैयर हमेशा से बघेलों से छीन गया। तो आप देखो ऐसी स्थिति में इनसे डर रहता था इनको कि हो सकता है लड़ाई हो जाए तो ये तो मदद करेगा नहीं, तो ये इसकी मदद लेते थे। तो प्रारंभिक स्थिति में जब आपको दिल्ली का इतिहास दिखेगा और दिल्ली के इतिहास में कुछ इस तरीके के लोग दिखेंगे, सिमिलरली मध्य प्रदेश का इतिहास आपको जो दिखेगा इस बघेल राजवंश के समकालीन पावर के रूप में, समकालीन शक्तियों के रूप में, कंटेम्प्रेरी पावर के रूप में मध्य प्रदेश में आपको यहाँ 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 पर कुछ इस तरीके के लोग दिखना शुरू होंगे। अब बात चल रही है कि जब बघेलों ने अपने आप को भट्ट गहोरा में सेटल्ड कर लिया, सेटल्ड करने के बाद में अब बात आती है अपने आप को एक्सपेंड करना। भाई मैं सेटल्ड तो हो गया, अब मैं धीरे धीरे अपने क्षेत्र को फैलाऊँगा ना, तो मैं अपनी टेरिटरी को एक्सपेंड करूँगा, है ना। तो टेरिटरी में एक्सपेंड करूँगा तो दैट मीन्स मैं किसी दूसरे की टेरिटरी को एक्वायर करूँगा। तो अगर मैं इस क्षेत्र पर हूँ, छोटे से एरिया में, बुंदेलखंड और सॉरी यूपी और एमपी का बाउंड्री पे, केवल एक छोटी सी जगह पे, अब मुझे एरिया एक्वायर्ड करना है तो मुझे लड़ाइयाँ करनी पड़ेंगी और लड़ाइयों के केस में किसी को दोस्त किसी को दुश्मन तो बनाना पड़ेगा। तो आप देखो इस जगह पर ये इसको दोस्त बनाता है, इसको दोस्त बनाता है और इसको दोस्त बनाने के केस में बघेल राजवंश के अंदर ये धीरे धीरे इस एरिया पर, इस जगह पर अपना एरिया एक्सपेंड करना चालू करते हैं। तो जो इनिशियल फेज में इन्होंने भट्ट गहोरा लिया था, यहाँ पर थे ये एमपी और यूपी के बॉर्डर चित्रकूट के पास में भट्ट गहोरा। अब इस भट्ट गहोरा से ये मध्य प्रदेश के अंदर जंगली एरिया में घुसना शुरू करते हैं और यहाँ पर एक्सपेंशन का प्रोसेस शुरू करते हैं और इस एक्सपेंशन की प्रोसेस में इनको मदद करता है जौनपुर का सरकी राजवंश। लेकिन इसी पीरियड में, इसी पीरियड में इनकी लड़ाइयाँ हो जाती हैं लोधियों के साथ में। तो आप बोलोगे सर समझ में सब आ रहा है, लेकिन कोई पर्सनैलिटी का तो नाम, कोई एक पर्सनैलिटी तो होगी। तो इस बघेल राजवंश में इंपॉर्टेंट व्यक्ति था बुल्लार देव।
ये करता है बघेलों के क्षेत्र का विस्तार। भीमल देव ने उसको सेटल्ड कर दिया था, भीमल देव निकल गए, अब गेम खत्म उनका। उसके बाद उनके उत्तराधिकारियों के रूप में धीरे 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 अब ये मेन उत्तराधिकारी आता है और ये अब अपने पूरे के पूरे ट्राई पार्टी, पूरे के पूरे अलग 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 रिलेशन बनाता है। ये रिलेशन बनाता है लोधियों के साथ में, ये रिलेशन बनाता है सरकियों के साथ में, ये रिलेशन बनाता है खिलजियों के साथ में, ये रिलेशन बनाता है गोंडों के साथ में। और इसके रिलेशन का प्रभाव पड़ता है मध्य प्रदेश के अंदर बघेल सत्ता का विस्तार, expansion of Baghel dynasty in the period of Bullar Dev. ये करता है विस्तारवादी नीति का प्रयोग, विस्तारवादी नीति का प्रयोग जिसको बोलते हैं एक्सपेंशन पॉलिसीज। समझ रही बात? हम्म ये बघेल डायनेस्टी का पहला ऐसा इंडिपेंडेंट किंग था जो खुद से अपना टाइटल एडॉप्ट करता है महाराजा। तो अब आप देखोगे यहाँ पे महाराजा धीराज, महाराजा धीराज, तो अगर कोई आदमी अपने नाम के आगे महाराजा धीराज लिख रहा है, इसका मतलब अब वो बहुत सारे क्षेत्रों को अपने अधिकार में रखता है। आप देखोगे धीरे धीरे इसने मध्य प्रदेश के अंदर आना शुरू किया और मध्य प्रदेश का जो बाउंड्री का जितना भी एरिया है उन एरियो को इसने एक्वायर्ड करना शुरू किया और महाराजा धीराज की उपाधि धारण की, महाराजा धीराज। तो that means he took title as a Maharaja Dhiraj. तो इसने अपने आप में एक टाइटल एडॉप्ट किया, उस टाइटल का नाम था उपाधि जिसको बोलते हैं, वो उपाधि थी महाराजा धीराज। बताओ क्या पूछना चाह रहे हो? नहीं, आपने सोचा, मुझे लगा कुछ पूछना चाह रहे हो, कुछ नहीं पूछना। तो यहां तक की बात क्लियर है। ये व्यक्ति बुल्लार देव के समय की जो बात चल रही है, इस समय पर कॉन्फ्लिक्ट समझना थोड़ा सा, बस कॉन्फ्लिक्ट ये चल रहा है कि ये दिल्ली सल्तनत को पसंद नहीं करते। क्यों? अभी अभी बेचारों का जन्म हुआ है और अगर दिल्ली सल्तनत की नजर लग गई तो पूरी डायनेस्टी को खा जाएंगे। और उस समय पर दिल्ली सल्तनत में मेन रूलर के रूप में था फिरोज शाह तुगलक, दिल्ली सल्तनत में। तो ऐसी कंडीशन में इसने फिरोज शाह तुगलक के साथ में कोई दोस्ती नहीं की, चुपचाप चुपचाप धीरे धीरे अपने क्षेत्र को बढ़ाता चल रहा है। क्यों? क्योंकि इसको एक बड़ा राजवंश क्रिएट करना है। छोटी सी स्थापना के साथ में ही अगर बड़ी शक्ति की नजर लग गई तो पूरी की पूरी इसके राज को खींच लेगी। अब इसने क्या किया, फिरोज शाह तुगलक के साथ में संबंध स्थापित किए और उसके बाद में इसने गोंडों के साथ में सकारात्मक संबंध बनाए, हारमोनियस रिलेशन बनाए। और इस हारमोनियस रिलेशन का ये प्रभाव पड़ा कि सब में से किसी ने भी इसके क्षेत्र पर आक्रमण नहीं किया और ये धीरे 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 क्षेत्र विस्तार को आगे बढ़ाता चला गया। और इसके केस में आप देखोगे, हाँ, इसने एक व्यक्ति को मदद नहीं की, वो व्यक्ति था महमूद खिलजी। महमूद खिलजी इसके पास मदद के लिए आया था कि मेरी लड़ाई चल रही है नीचे इधर, ये जो एरिया लगता है मध्य प्रदेश का, इस एरिया को निमाड़ का एरिया बोलते हो, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बैतूल, हरदा का संपूर्ण एरिया निमाड़ है। निमाड़ के एरिया पर इस समय पर एक डायनेस्टी रहती थी, फारूकी डायनेस्टी। इस फारूकी डायनेस्टी के साथ में इन लोगों की लड़ाई चलती थी। तो जब इन लोगों को पता चला कि एक जो एरिया है, ये जो एरिया है जिसको हम लोग बघेलखंड के नाम से बोलते हैं, इस जगह पर मैक्सिमम रूप से हाथियों की अलग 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 आप देखेंगे वो मिलती है मंडी बड़ी बड़ी, मतलब हाथियों की ब्रीडिंग बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा हाथी हैं। तो जब ये बुल्लार देव से मदद मांगने गया कि मुझे हाथी चाहिए, तो बुल्लार देव ने इसको हाथी देने से मना कर दिया और बट एक्सक्यूज ये दिया कि नहीं मुझे नहीं पता हाथी कहाँ होते हैं, आगे जंगलों में चले जाओ, आपको मिल जाए तो ले लो। तो आगे जंगल मतलब छत्तीसगढ़ में कौन घुसेगा इतने घने जंगलों में। तो उसने कहा ठीक है, अब इसको मदद नहीं करेंगे बाद में। तो इसका इसीलिए इससे कॉन्फ्लिक्ट हो गया। बाकी अपने जितने भी क्षेत्रीय अलग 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 लोग थे उनके साथ में इसने अपने हारमोनियस रिलेशन बनाए और उस हारमोनियस रिलेशन का प्रभाव पड़ा कि बुल्लार देव ने उस बघेल राजवंश की सत्ता को, उस उस डायनेस्टी को इतना एक्सपेंड कर दिया कि वो जो डायनेस्टी भट्ट गहोरा तक फैली हुई थी, अब भट्ट गहोरा से आगे बढ़ते हुए मध्य प्रदेश के जंगली एरियो को काटकर धीरे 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 एक्सपेंड करने लगी। और ये जो बात है, ये बात चल रही है समकालीन इस समय की। लेकिन जैसे ही लोधियों में सिकंदर लोधी ने जौनपुर को पूरा का पूरा कब्जे में ले लिया वापस, इस ये धीरे से शिफ्ट, और धीरे से शिफ्ट होने के बाद में ये पूरी तरीके से अब इनके मित्र बन जाते हैं। और मित्र बनने के बाद अब बोलते हैं कि कोई बात नहीं, अब हमारा इनसे कोई मतलब नहीं है, इनको छोड़ दो, अब हमारा मतलब आपसे, ठीक है, हम आपके अधीनस्थ बन के रहेंगे, बस बघेलखंड में आप कुछ मत करना, इस वाले एरिया पे कुछ मत करना। तो बेसिकली ये भी धीरे धीरे उस समय पर वीक होते जा रहे थे। आप देखोगे लोधियों की सत्ता का पतन होता जा रहा था और ऑलमोस्ट दिल्ली सल्तनत उस समय पर खत्म होती जा रही थी। ऑलमोस्ट दिल्ली सल्तनत उस समय पे खत्म होती जा रही थी और दिल्ली सल्तनत के खत्म होते होते आ गया था वो समय जब बाबर ने एंट्रेंस शुरू कर दिया था भारत के अंदर। और बाबर के एंट्रेंस का प्रभाव ये पड़ा battle of Panipat first. Battle of Panipat first जो 1526 में हुई थी, उसमें फाइनली इब्राहिम लोदी खत्म, और इब्राहिम लोदी के खत्म होने के साथ में ही आप देखोगे यहाँ पर इब्राहिम लोदी को, इब्राहिम लोदी को सपोर्ट कौन कर रहा था? इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी जो मेन व्यक्ति था, आप देखोगे।
ये इब्राहिम लोदी जो था, इसको जब पानीपत के युद्ध में हराया था, ठीक है, इसको जब पानीपत के युद्ध में हराया था, इसी युद्ध में इसके साथ में इब्राहिम लोदी के साथ में मदद करने के लिए बघेल वंश का राजा था। इस रा, इसके राजा को भी यहाँ पे रखा था। क्यों, कैसे पता चलता है? सुनो तो बात, चंदेरी वाला केस कहाँ से ला रहे हो बताओ, कहाँ से आ रहा है? अरे सुनो, चंदेरी के राजा की बात छोड़ दो, वो तो एक अलग है चंदेरी का राजा, जिसको आप वो बोलते हो, क्या नाम बोलते हो उसको? मेदिनी राय। तो मेदिनी राय, मेदिनी राय नाम नहीं है उसका, मेदिनी राय टाइटल है, उसका ओरिजिनल नाम है रायचंद पूरबिया। पूरब का राजपूत है इसलिए उसको बोलते थे पूरबिया। राजपूतों की भी दो ब्रांच होती हैं, एक वेस्ट के राजपूत जो मारवाड़ के राजपूत हैं वो अपने नाम के आगे राठौर लिखते हैं, और जो ईस्ट में आके सेटल्ड हो गए थे हमारे मध्य प्रदेश में वो अपने नाम के साथ लिखते थे पूरबिया। तो उसको महमूद खिलजी ने टाइटल दिया था मेदिनी राय का और चंदेरी दिया था, वो तो केस ही अलग है, उसको हटाओ। पानीपत का जो फर्स्ट बार हुआ था उस बार में इब्राहिम लोदी जब हारा था, उस उसी लड़ाई में बाबर ने जब तुजुके बाबरी लिखी थी उसमें ये बोलता है बाबर कि इस लड़ाई में हिंदुस्तान के ये ये मेन शासक इसके साथ थे, और उसी के अंतर्गत ये बघेल डायनेस्टी का एक राजा था जिसने इब्राहिम लोदी की मदद की थी बाबर को हराने में। लेकिन चूंकि तख्ता उलट गया, बाबर जीत गया, तो ऐसी कंडीशन में अब उनने कही अब कुछ हो तो सकता नहीं है, तो बाबर के संग चलो अब। तो अब उन्होंने क्या करा, लोधी और दिल्ली सल्तनत का पतन हो गया। अब यहाँ पर ये ट्रायंगल एकदम चेंज हो गया और इस ट्रायंगल के अंदर ये लोधी खत्म हो गए और अब बघेलों की दोस्ती मुगलों के साथ हो गई। तो अब इस ट्रायंगल के केवल दो परिणाम रहे, केवल दो। इस पूरी बघेल डायनेस्टी के अंदर जितने भी राजा आपको देखने मिलेंगे तेरहवीं शताब्दी से लेकर सत्रहवीं शताब्दी तक, जितने भी राजा आपको देखने मिलेंगे, चाहे आप पीटी में उनके नाम फैक्चुअल वे में पढ़ो, सारे राजाओं के संबंध इनके साथ मिलेंगे। और वो भी कैसे संबंध होंगे? अधीनस्थ, मैत्रीपूर्ण तो है लेकिन अधीनस्थ के रूप में, क्योंकि मुगलों के बराबर आना बहुत बड़ी बात होती है, तो मुगलों के अधीनस्थ। अब इसमें आप किसी को भी उठा के देख लो, जैसे अकबर ने बोला राजा रामचंद्र को तानसेन चाहिए, तो मजाल है वो तानसेन को रोक पाए, ये लो तानसेन दे दिया। उसने बोला बांधवगढ़ चाहिए, ये लो बांधवगढ़ ले लो, मैं दूसरी जगह राजधानी बना लूंगा, रीवा बना लूंगा। तो वो पहले भट्टगौरा से शिफ्ट करके बांधवगढ़, फिर उन्होंने कहा बांधवगढ़ चाहिए, बांधवगढ़ शिफ्ट करके रीवा। तो उनको जो चाहिए वो चाहिए, लेकिन आपको हमेशा यहाँ पर एज अ कर्टसी के रूप में लिबरल रहना है। अगर आपने मुगल सत्ता को आंखें दिखाई तो हो सकता है आपका पूरा बघेलखंडी हम लोग एक सूबे में कन्वर्ट कर दें। तो यहाँ पर तेरह से लेकर सत्रहवीं शताब्दी तक का सारे बघेल डायनेस्टी के जितने भी इंपॉर्टेंट रूलर हैं उनका इतिहास मुगलों के साथ में जुड़ता है।
हम्म क्या? और मुगलों के साथ में जुड़ने के बाद में इसके बाद सत्रहवीं से लेकर अठारहवीं शताब्दी का इनका जो इतिहास है बघेलों का, ये इतिहास जुड़ता है बघेल प्लस ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स के साथ। क्यों? क्यों? अरे नहीं, उसका रीजन तो होगा कोई। अब देखो, एक समय पर जब आप पीक पे जाओगे तो आपका डाउनफॉल भी आएगा। तो मुगल तभी तक पीक पे थे जब तक औरंगज़ेब था, और 1707 में after the death of Aurangzeb they become a very weak and incompetent. और जब ये इनकॉम्पिटेंट हो गए तो इनके पास बहुत अच्छे रूलर नहीं बचे। तो ऐसी कंडीशन में मराठों ने इनकी हालत खराब कर दी। अब ये दो ही तरीके बचते थे, या तो आप मराठों के साथ में संधि करो तो आपको चौथ और सरदेशमुखी देनी पड़ेगी, मराठे तो चौथ लिए बिना छोड़ेंगे नहीं आपको, और मराठे तो चौथ लेंगे ही लेंगे, मराठों के साथ में वो पिंडारी आपकी हालत खराब कर देंगे, क्योंकि मराठे जहाँ चलते थे वहाँ पर ठग और पिंडारी उनके साथ चलते थे। और पिंडारियों के ये उसूल था कि पिंडारी लूट मार बहुत करते थे, एट्रोसिटी बहुत करते थे, जिस क्षेत्र में जाते थे वहाँ मारकाट बहुत करते थे। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए बघेलों ने इनका साथ ले लिया कि कम से कम हमारे एरिया में शांति तो रहेगी, और ये लोग इस क्षेत्र में ऐसा नहीं कर पाए। तो ये तो मराठों के अधीन हो गए, और इसने समझदारी से ब्रिटिशर्स की अधीनता स्वीकार कर ली सहायक संधि के अंतर्गत। तो एक क्षेत्र में चार तीन दो सौ से तीन सौ का काल बघेलों का जो आपको दिखेगा वो इनके अधीनस्थ दिखेगा, और जब इनका डिक्लाइन हो जाएगा तो उनके डिक्लाइन के बाद में अब ये इनके अधीनस्थ आ जाएँगे। और हाँ, ऐसे ही है, इतिहास ऐसे ही चलता है, जहाँ पर आपने पावरफुल सत्ता देखी वहाँ पर। और लास्ट तक रीवा डायनेस्टी के जो मेन रूलर हैं लास्ट तक, जैसे गुलाब राय, उसके बाद उनका लड़का मार्तंड राय जिसके समय पे देश आजाद हुआ, ये टोटली पूरी तरीके से पूरी तरीके से सोनली डिपेंड थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास। क्या कर रहे हो तुम? तो बात ये चल रही है कि किस तरीके से ये हायरार्की इस तरीके से कंटिन्यू करके अपने पूरे के पूरे क्षेत्र को चलाती है। बात समझ में आई? हमें क्या लिखना है? हम्म हाँ हम्म नहीं, अभी देखो ये पहला है क्वेश्चन मैं लिखाऊँगा ना, मैं पहले पूरा बघेल डायनेस्टी तो कर लें, मैं आपको बताऊँगा three marker, five marker, eleven marker कैसे रेज हो सकते हैं। ये बात आपकी सही है कि ये नया जुड़ा है, अभी कुछ भी नहीं पता इसके क्वेश्चन कैसे देखेंगे, बट एक एजम्पशन तो होता है ना, जब हम पूरी की पूरी थ्योरी पढ़ लेते हैं कि इससे बाहर नहीं जा सकता कोई, तो हम लोग सारे के सारे क्वेश्चन देख लेंगे तो हमें पता चल जाएगा। हाँ।
एक दो क्वेश्चन जैसे थ्री मार्कर में इसके सबसे इंपॉर्टेंट रूप में ले सकते हैं रघुराज सिंह, ठीक है। अब इलेवन मार्कर में अगर हम लोग लेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे बघेलखंड क्षेत्र की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर प्रकाश डालिए, या फिर लिख सकते हैं बघेलखंड के राजाओं के मुगलों के साथ संपर्कों को बताइए, या आप सिंपल क्वेश्चन 11 नंबर में ये दे सकते हो बघेलखंड के समकालीन राजनीतिक क्षेत्रीय शासकों के साथ संपर्कों के इतिहास पर प्रकाश डालिए। तो इस तरीके के जो क्वेश्चन बनेंगे वो इसी रामायण से निकलेंगे कट कट के, कि कौन से नाम कहाँ पर हैं। बस केवल दो दो लाइनें लिखना है, उसमें पेज भर जाएगा। नहीं, डिपेंड करता है ना कहाँ से क्या आ जाए। अब देखो भले ही छह रियासतें, आपको तो सब पढ़ के जाना ही है ना। वो यूनिट तो तीस नंबर कवर करेगी। अब उस तीस नंबर की पेरीफेरी के अंदर कुछ भी आ सकता है, एक ही आएगा इलेवन का, पांच पांच के तो दो आ सकते हैं, तीन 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 के तो तीन आ सकते हैं। तो अब अगर तीन तीन नंबर के बुंदेला से आ गए, पांच पांच नंबर के गोंड से आ गए और बघेल का ग्यारह नंबर का आ गया, तो तीन डायनेस्टी कवर हो गई। अगर मान के चलो होलकर का तीन तीन नंबर बन गया, सिंधिया का पांच नंबर बन गया और भोपाल पे ग्यारह नंबर बन गया, तो कुछ भी हो पढ़ के तो हमें जाना ही है ना सारा। तो अगर हमें पेपर पता हो तो हम तो फिर वही पढ़ के चले जाएं। तो अब तो पूरा सिलेबस पढ़ना ही है। क्या हुआ? चलो ठीक है, तो सुनना एक बार मेरी बात, करना क्या है। हाँ आज थोड़ा सा ना आपकी हिम्मत टूट गई। नहीं वो ख़त्म नहीं हो पाएगा, वो ख़त्म नहीं हो पाएगा, वो ख़त्म अभी इसलिए नहीं हो पाएगा, उसका थोड़ा सा और उसकी परतें खोलनी पड़ेंगी और फिर परतें खोल कर उसका मुगल के साथ में लिखाना पड़ेगा पहले आपको, फिर उसके बाद में ब्रिटिशर्स पे जाएंगे, ब्रिटिशर्स के बाद में सेम ये जुड़ जाएगा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से, और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से इसको लेते हुए आप जाओगे प्रजामंडल आंदोलन पे, और प्रजामंडल आंदोलन जिसको आप लोग यहाँ पर पीपल्स आंदोलन के रूप में बोलते हो, मूवमेंट के रूप में, यहाँ से लास्ट में ये जुड़ता हुआ 1947 पे पहुंचेगा और उसके बाद ये बनेगा विंध्य प्रांत, विंध्य प्रांत जिसको आप मध्य प्रांत के नाम से भी जानते हो। कल कर लेंगे, कोई बात नहीं, ठीक है। हाँ बन सकता है प्रजामंडल से। प्रजामंडल क्या है? प्रजामंडल इस फाइनली क्या है? उत्तरदायी शासन की स्थापना की मांग। बघेलखंड एजेंसी बनी 1931 में, सब सब सब। बघेल बघेलखंड में 1931 में बघेलखंड एजेंसी बनी, बघेलखंड के राजा ने उसको सपोर्ट किया, तो बस इस इतने में ब्रिटिशर्स का दिमाग खराब हो गया, गुलाब सिंह को भगा दिया, ठीक है। और उसके बाद से 1947 तक गुलाब सिंह कभी भी रीवा में रीवा में वापस नहीं आ पाए, इसलिए क्योंकि उन्होंने उत्तरदायी शासन की स्थापना की मांग कर दी थी। उन्होंने कहा नहीं मैं तो सपोर्ट करूंगा, ब्रिटिशर्स ने कहा आप होते कौन हो हमसे बिना पूछे, तो बस इसी बात पर टशन हो गई, उनके लड़के को रख दिया। और फिर मार्तंड सिंह उस समय पर जो छोटा लड़का था, ये इंदौर के दिल्ली कॉलेज में पढ़ रहा था, जबरदस्ती इसको लाके रीवा में डाल दिया। तो वो ब्रिटिशर्स के अकॉर्डिंग चल रही है उनकी पॉलिसी।